Hey champs, welcome back to new video of organic heuristic series, जहां पे आज हम लोग ट्वेल्थ की Organic chemistry स्टार्ट करने वाले हैं और आज haloalkanes haloarenes का पहला वीडियो है। तो बिना कोई देरी के वीडियो में आगे चलते हैं और जैसे हम लोग रिएक्शंस के थ्रू NCERT को कवर करते हैं वो स्टार्ट करते हैं। तो जैसे आप अपनी रिएक्शन कॉपी को खोलते हो आपको पहला रिएक्शन दिखता है जहां पे हम लोगों ने क्या किया है, अल्कोहल को रिएक्ट करवाया है HCl और ZnCl2 के साथ। तो सबसे पहले जैसे ही आपने HCl और ZnCl2 देखा आपके दिमाग में आना चाहिए कि इस एजेंट का क्या नाम है, इस एजेंट का नाम है लुकास रिएजेंट। तो लुकास रिएजेंट जैसे दिमाग में आता है तो आपके दिमाग में कुछ कुछ कहानी आती है जो कि NCERT ने लिखा है अल्कोहल चैप्टर में। NCERT कहती है कि अगर लुकास रिएजेंट प्रेजेंट है तो वो सबसे ज्यादा रिएक्टिविटी किसके साथ दिखाता है, थ्री डिग्री अल्कोहल के साथ, और सेकंड्स के अंदर आपका रिएक्शन हो जाता है और टर्बिडिटी जो मिलती है इसके केस में वो आपको बहुत जल्दी मिल जाता है। वहीं अगर टू डिग्री अल्कोहल है तो उसको कुछ मिनट लग जाते हैं ये सेम रिएक्शन दिखाने में, लेकिन अगर वन डिग्री अल्कोहल है तो वो बहुत स्लो रिएक्शन दिखाता है और NCERT लिखती है कि वो रिएक्शन दिखाता ही नहीं, जबकि ये सही नहीं है, तो दिखाता है, रिएक्शन करता है लेकिन बहुत स्लो करता है, इसलिए उसमें लिख देती है NCERT नो रिएक्शन। तो ध्यान रखना, वो अल्कोहल चैप्टर हम लोग जब करेंगे तो उसको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो दिमाग में आपकी ये स्ट्राइक करना चाहिए कि ये कौन सा रिएजेंट है और ये इसके बारे में NCERT ने क्या लिखा है अल्कोहल चैप्टर में, ठीक है। अच्छा, ये तो हो गई बात कि थियरी क्या थी। अब इसमें जैसे आपको रिएजेंट दिखे तो आपको करना क्या है, तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल है, OH हटाओ Cl लगाओ, OH हटाओ Cl लगाओ, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, OH हट जाएगा यहाँ से और Cl यहाँ लग जाएगा, तो आपका बन जाएगा RCl, ठीक है। तो मतलब अल्कोहल से आपका क्या बन गया, एल्काइल हैलाइड बन गया। आगे समझ में, तो इसको आप haloalkane भी बोलते हो। तो ये method of preparation of haloalkane हम लोग देख रहे हैं, उसका पहला रिएक्शन हमने देख लिया। इसके बारे में थियरी और है जो कि हम लोग NCERT खोलेंगे तो उसमें देखेंगे। दूसरा रिएक्शन जो आपको यहाँ पे दिखता है वो ये वाला रिएक्शन है जहाँ पे अल्कोहल है फिर से और यहाँ पे NaBr और H2SO4 का रिएक्शन हो रहा है। इस केस में भी आपको क्या करना पड़ता है, OH हटाओगे और आप यहाँ पे Br लगा दोगे, जो कि यहाँ पे हेलोजन है, मतलब जो भी हेलोजन है उसको आपको लगाना है। तो इस केस में हो गया आपका RBr, तो आपका यहाँ बन जाता है RBr, ठीक है। अच्छा, अब इसमें आप ये भी याद रख सकते हो कि ये जो NaBr और H2SO4 ये असली में क्या देता है, HBr देता है, मतलब यहाँ भी एक हेलोजन एसिड ही निकलता है और वही Br वहाँ पे फिर ऐड होता है। तो दोनों सेम ही रिएक्शन है, बस रिएजेंट को रिप्रेजेंट करने का तरीका है वो यहाँ अलग दिया हुआ था, इसलिए इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे भी हेलोजन एसिड निकलता है, यहाँ पे भी हेलोजन एसिड का आपने रिएक्शन देखा। तो हेलोजन एसिड का जब भी रिएक्शन आए तो आपको करना क्या होता है, OH हटाना पड़ता है और हेलोजन लगाना पड़ता है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज आपको NCERT जब मैं खोलूंगा तो बताऊंगा कि इन दोनों ही रिएक्शन, ये जो आपने दो रिएक्शन किए इन दोनों में आपका जो इंटरमीडिएट बनता है वो कार्बोकैटायन बनता है। और कार्बोकैटायन अगर बन रहा है तो अगर आपसे मैं रेट ऑफ रिएक्शन पूछूंगा अल्काइल हैलाइड का तो आप देखोगे थ्री डिग्री सबसे ज्यादा रिएक्शन दिखाएगा, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री। एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है। और इसके ऊपर आपसे कैसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, वो बोलेंगे कि अगर मैं अल्कोहल का रिएक्शन हेलोजन एसिड के साथ करवा रहा हूं तो वो इनमें से कौन सा रिएक्टिविटी ऑर्डर फॉलो करता है, तो उसमें ऑप्शन होगा थ्री डिग्री सबसे ज्यादा, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री, तो वो सही ऑप्शन है, ठीक है। क्यों ऐसा कर रहा है, क्योंकि इसका जो इंटरमीडिएट इसमें बन रहा है वो कार्बोकैटायन बनता है। आ गया समझ में। तो मतलब कि अगर हमारे पास ऑप्शन होगा रीअरेंजमेंट कराने का तो हम लोग रीअरेंजमेंट कराएंगे। तो इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जो आपको मिलेगा आगे जब अल्कोहल चैप्टर कराओगे तो उसमें अल्कोहल का रिएक्शन करवाया होगा HBr के साथ। तो आपको क्या याद रखना है, आपको ये ध्यान रखना है कि अगर वन डिग्री अल्कोहल है और उसका रिएक्शन HBr के साथ करवाया हुआ है तो उसमें आप कोई रीअरेंजमेंट नहीं कराओगे, भले ही इसमें कार्बोकैटायन बन रहा है, आप उसमें रीअरेंज करवाने का आपका ऑप्शन होगा कि वन से मैं टू डिग्री ले जाता हूँ, ज़्यादा स्टेबल बन जाएगा, लेकिन आपको करवाना नहीं। क्यों? क्योंकि वन डिग्री अल्कोहल जो है वो SN2 मैकेनिज्म फॉलो करता है, जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे क्या होता है SN2 मैकेनिज्म, और उसमें कार्बोकैटायन नहीं बनता है, ठीक है। तो इसलिए आपको वन डिग्री अल्कोहल के केस में अगर HBr का रिएक्शन है तो आप कोई भी रीअरेंजमेंट नहीं कराओगे, सीधे OH हटाओगे, Br लगा दो। इसको याद कर लो, अगर वन डिग्री अल्कोहल है, HBr के साथ रिएक्शन है तो आप रीअरेंजमेंट नहीं कराओगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बता रहा हूँ, कंफ्यूज होगा नहीं तो। अच्छा, अगर थ्री डिग्री अल्कोहल है तब तो पहले से स्टेबल, उसमें तो कोई अरेंजमेंट करने की जरूरत नहीं है। आगे समझ में, टू डिग्री का क्वेश्चन वो आपको नहीं देते हैं, लेकिन अगर देते हैं टू डिग्री अल्कोहल और HBr है साथ में, तो उस केस में आप रीअरेंज कराओगे और Br लगाओगे। मतलब कि अगर टू डिग्री अल्कोहल है उससे आप थ्री डिग्री बनाने का आपके पास ऑप्शन है तो आप स्टेबल कार्बोकैटायन को बनाने के बाद फिर Br को ज्वाइन करोगे। आगे समझ में, ये तो हमने कर ली जब HBr हो। अगर मान लो HCl और ZnCl2 है तो उस केस में भी सेम है, अगर प्राइमरी अल्कोहल है तो कोई भी अरेंजमेंट नहीं कराएंगे। क्यों? क्योंकि primary alcohol S N two mechanism follow करता है, उसमें कार्बोकेटाइन नहीं बनता है। सिंपल याद रखो, अगर वन डिग्री अल्कोहल है तो हम लोग अरेंजमेंट नहीं करवाते हैं हेलोजन एसिड्स के केस में, भले ही उसमें कार्बोकेटाइन के थ्रू हमें जाना पड़ता है। थ्री डिग्री है तो कोई दिक्कत नहीं है, सिंपल OH हटाएंगे लगाएंगे क्योंकि वो पहले से स्टेबल है। टू डिग्री क्वेश्चन वो जनरली आपको लुकास रिएजेंट के साथ नहीं देते, तो इसमें कोई दिमाग मत लगाओ क्योंकि कंफ्यूज हो जाओगे। एच बी आर के साथ दे सकते हैं, उसमें आपको रीअरेंजमेंट करवाना पड़ता है अगर टू डिग्री है। वन डिग्री या थ्री डिग्री में तो कुछ नहीं करना है, OH हटाना है, बी आर लगाना है। आगे समझ में? अच्छा, अब आते हैं हम लोग थर्ड नंबर रिएक्शन पे, और आपको ध्यान क्या देना है कि ये जो दोनों आपने रिएक्शन देखा, ये दोनों रिएक्शन अल्कोहल का था, किसके साथ था? हेलोजन एसिड्स के साथ था, और इन दोनों में ही कार्बोकेटाइन इंटरमीडिएट बनता था, इसलिए इसकी रिएक्टिविटी थ्री डिग्री सबसे ज्यादा, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री होता था। इसके बाद जो अभी तीन रिएक्शन आप देखने वाले हो, ये फॉस्फोरस हैलाइड्स के साथ रिएक्शन है, जिसमें आपको ध्यान रखना है कि इसमें कोई भी कार्बोकेटाइन नहीं बनता। तो चाहे आपको वो रिएक्शन अल्कोहल का फॉस्फोरस हैलाइड्स के साथ दे या फिर थाइनिल क्लोराइड के साथ दे, इसको बोलते हैं थाइनिल क्लोराइड, तो आपको इसमें कोई भी कार्बोकेटाइन नहीं बनाना पड़ता है। तो कार्बोकेटाइन अगर नहीं बनाना पड़ रहा है तो आप उसमें रीअरेंज भी नहीं कराओगे, तो अगर रीअरेंज नहीं कराओगे तो आपको क्या करना है, सीधे सीधे OH हटाना है और जो भी हेलोजन वहां पे लगने वाला है, जैसे यहाँ पे तो एक्स है तो कुछ भी हेलोजन यहाँ पे हो सकता है, तो वो आपको लगा देना है वहाँ पे। अब इसको एक एक करके करके देखते हैं। तो आपको पहला रिएक्शन दिखता है जिसमें क्या है, आर ओ एच है, किसके साथ, पी एक्स थ्री के साथ। तो यहाँ पे एक्स में कुछ भी हो सकता है, जनरली वो पी सी एल थ्री देते हैं आपको। तो आपको क्या करना है, सीधे सीधे OH हटाना है और सी एल लगा देना है, तो आपका बन जाएगा आर सी एल। ठीक है, फिर से आपका एल्काइल हैलाइड बन गया या फिर haloalkane बन गया। इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि वो बोल सकते हैं कि इसके साथ एक और कंपाउंड निकलता है, उस कंपाउंड का मुझे नाम बताओ। क्यों? क्योंकि ये जो कंपाउंड है ये आप Inorganic केमिस्ट्री में पी ब्लॉक में पढ़ते हो, तो इसका नाम जो है, पहले तो मैं आपका फॉर्मूला लिख देता हूँ, इसका फॉर्मूला होता है एच थ्री पी ओ थ्री। इसको आप ऐसे याद रख सकते हो कि इसमें जो कंपाउंड निकल रहा है उसमें सेम उतने ही नंबर ऑफ एटम्स है, मतलब ऑलमोस्ट थ्री थ्री सब कुछ है, क्योंकि यहाँ पे हेलोजन भी थ्री है, तो ऐसे याद रख सकते हो आप कि यहाँ पे भी हेलोजन तीन है पी एक्स थ्री में, तो जो आपका कंपाउंड निकल रहा है उसमें भी सब कुछ थ्री थ्री आ रहा है, तो एच थ्री पी ओ थ्री। इसका नाम क्या है, तो इसका नाम है फॉस्फोरस एसिड। तो वो पूछ सकते हैं आपको इस तरीके से। जनरली वो ऐसे नहीं पूछते हैं बाय प्रोडक्ट, लेकिन क्या पता एनटीए कभी कोई रट्टे वाले क्वेश्चन पूछ देते हैं, तो उसमें दिक्कत आपको फिर नहीं होना चाहिए। अब आते हैं हम लोग फोर्थ नंबर रिएक्शन में। इसमें आपको दिख रहा है कि फिर से अल्कोहल है और इसमें जो रिएक्शन है वो किसके साथ हुआ है, हेलोजन के साथ हुआ है, in the presence of red phosphorus. तो जब भी ये रिएक्शन दिख जाए तो आपको सीधे सीधे याद रखना है कि इसमें कोई भी बाय प्रोडक्ट एक तो नहीं बनता है, सीधे सीधे OH हटता है और हेलोजन जुड़ जाता है, जैसा कि मैंने पहले बताया था, क्योंकि कोई भी कार्बोकेटाइन यहाँ पे नहीं बन रहा है। तो आप क्या करोगे, सीधे सीधे आप आर एक्स लगा दोगे और एक्स यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, मेनली यहाँ पे बी आर और आयोडीन होता है। ठीक है, तो आर बी आर या फिर आर आई आपका यहाँ लगेगा। सिमिलरली अगर पी एक्स फाइव की बात करूँ तो यहाँ पे भी मेनली आपको पी सी एल फाइव देखने को मिलता है। इसमें भी वही करते हैं, आर ओ एच है तो यहाँ से ओ एच हटेगा और सी एल लग जाएगा, तो आपका आर सी एल बन जाता है अगर यहाँ पे पी सी एल फाइव होता तो। ठीक है, आगे समझ में। इस केस में क्या क्या बाय प्रोडक्ट बनता है ये आपको देखने लेना है एक बार। इसमें आपका बनता है पी ओ सी एल थ्री, ठीक है, प्लस एच, ये आपको देख लेना है एक बार। तो मेनली आपसे क्या पूछ सकते हैं कि ये रिएक्शन दे देंगे, बोलेंगे यहाँ पे ए बी सी बन रहा है, ए बी सी का नाम बताओ, तो आर सी एल बनेगा, पी ओ सी एल थ्री बनेगा, एच सी एल बनेगा। ठीक है, आगे समझ में। आज यहाँ पे हम लोग एल्काइल ग्रुप की बात करें तो वो चेंज हो सकता है क्वेश्चन के साथ। आपको ध्यान रखना है कि इन तीनों क्वेश्चन में कोई भी रीअरेंजमेंट आपने नहीं किया, ओ एच हटाया, सी एल लगा दिया, या जो भी हेलोजन है वहाँ पे वो लगा दिया। अच्छा, इसमें भी मैंने बता दिया कि कब रीअरेंज कराना है, वो जनरली आपसे पूछते नहीं है। टू डिग्री अल्कोहल में मेनली रीअरेंज करवाना पड़ता है, वो आपसे पूछते नहीं है। आर एच बी आर के केस में पूछ सकते हैं, जो कि यहाँ पे मैंने बता दिया आपको। अब आते हैं हम लोग अल्कोहल का रिएक्शन S O C L two के साथ करवाए। तो सबसे पहले ये सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, क्योंकि इससे मोस्टली चांसेस क्वेश्चन अगर पूछते हैं तो इसी से पूछते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो है बेस्ट तरीका है एल्काइल हैलाइड बनाने का। क्यों? क्योंकि इसमें आपको प्योरेस्ट फॉर्म मिलता है एल्काइल। मतलब कि अगर इसमें आप बनाओगे तो आपका क्या सिंपल वही होगा, ओ एच हटेगा, सी एल लगेगा, क्योंकि मैंने बताया था कि अगर ये इन दोनों रिएक्शन को छोड़ दिया जाए तो इन बाकी के रिएक्शंस में आपको कार्बोकेटाइन नहीं बनाना पड़ता। तो आपका क्या बन गया यहाँ पे, आर सी एल बन गया। इसके साथ साथ बाय प्रोडक्ट कुछ बनता होगा, जैसे कि इन दोनों रिएक्शन ऊपर के रिएक्शन में बने थे, तो क्या बनता है बाय प्रोडक्ट यहाँ पे, यहाँ पे बनता है आपका दो टाइप का गैस, एक तो एस ओ टू, एक एच सी एल। अब ये दोनों ही जो प्रोडक्ट्स हैं ये दोनों गैसेस फॉर्म में है, और गैसेस फॉर्म में तो मतलब निकलते ही उड़ जाएगा ऊपर, तो आपका जो बचेगा आपके पास वो सिर्फ एल्काइल हैलाइड बचेगा और वो प्योरेस्ट फॉर्म में मिलता है। इसीलिए ये बेस्ट तरीका है अल्कोहल से एल्काइल हैलाइड बनाने। आगे समझ में, तो ये एसोसिएशन का मैंने रीजन बताया क्यों कि ये बेस्ट तो है लेकिन बेस्ट क्यों है। आगे समझ में, इन दोनों में आपको क्या है मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं, इसलिए ये उतना बेस्ट तरीका नहीं है। इसको बोलते हैं तो इसको डार्जन्स प्रोसेस बोलते हैं, लेकिन ये NCERT में नहीं है इसलिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, और मेरे को कोई क्वेश्चन भी ऐसा नहीं मिला जहाँ पे इन्होंने नाम पूछा। अब हम लोग NCERT खोलते हैं और इन सारे रिएक्शंस को देखते हैं कि NCERT क्या लिखती है इसके बारे में थियरी में। तो जैसे ही मैंने NCERT खोला, मैंने जैसा आपको बताया था कि सबसे पहली चीज़ NCERT ने लिखी है कि आप जो है अभी क्या पढ़ रहे हो, haloalkanes का प्रिपरेशन पढ़ रहे हो, जिसमें हम लोग haloalkanes को बना रहे हैं अल्कोहल्स के थ्रू, मतलब अल्कोहल्स का रिएक्शन करवा रहे हैं हम लोग किसी रिएजेंट से, और आपका क्या बन रहा है यहाँ पे haloalkane बन रहा है। कैसे कैसे आपने रिएक्शन करवाया, तीन ग्रुप ऑफ कंपाउंड्स के साथ करवाया, एक तो हेलोजन एसिड्स के साथ करवाया, एक फॉस्फोरस हैलाइड्स के साथ करवाया और एक थायनिल क्लोराइड मतलब SOCl2 के साथ करवाया। मैंने क्या बताया था, जो आपने पहला रिएक्शन करवाया हेलोजन एसिड्स के साथ, मतलब या तो HBr हो या फिर HCl in the presence of ZnCl2 हो, उसमें कार्बोकेटाइन बनता है एज एन इंटरमीडिएट। वही मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि अगर हेलोजन एसिड है तो कार्बोकेटाइन बनाते हैं। ऊपर मैंने लिखा है कि लेकिन अगर वन डिग्री अल्कोहल है तो उसमें सीधे सीधे OH हटाएंगे और Cl लगा देंगे, या जो हेलोजन है वो लगा देंगे, Br लगा देंगे, भले ही वहां पे हम लोग वन से टू डिग्री जा सकते थे लेकिन हम लोग नहीं जाएंगे। एकदम याद कर लो क्योंकि अल्कोहल में क्वेश्चन आएगा जहां पे आप कंफ्यूज हो सकते हैं। दूसरी चीज, अगर फॉस्फोरस हैलाइड है या फिर थाइनिल क्लोराइड है तो उस केस में हम लोग सीधे सीधे OH हटाते हैं और Cl लगाते हैं। ठीक, इतना क्लियर हो गया। उसके बाद मैंने एक इंपॉर्टेंट चीज बताया था जब मैंने डार्जन्स प्रोसेस की बात की थी जिसमें हम लोग अल्कोहल का रिएक्शन SOCl2 के साथ करवा रहे हैं, तो उसमें मैंने बताया था कि ये बेस्ट मेथड या फिर इस मेथड को प्रेफर किया जाता है बाकी मेथड से अगर हमें एल्काइल हैलाइड चाहिए तो। क्यों? क्योंकि इसमें क्या बनता था, गैसेस बनता था। कौन से गैसेस बनते थे इसमें, SO2 बनता था और HCl बनता था। तो इसको क्यों प्रेफर किया जाता था, क्योंकि इसमें क्योंकि गैसेस निकल रहे हैं तो वो गैसेस एस्केप कर जाएंगे, ये देखो एस्केप कर जाएंगे, और इसीलिए हमें यहाँ पे प्योर एल्काइल हैलाइड मिलेगा, प्योर haloalkane मिलेगा। आगे समझ में, तो ये एसर्शन रीजन यहाँ से बना सकते हैं या फिर स्टेटमेंट पे आपको दे सकते हैं। उसके बाद मैंने आपसे बात किया था जब हम लोग HCl और ZnCl2 का रिएक्शन कर रहे थे तो मैंने बताया था कि HCl और ZnCl2 को क्या बोलते हैं, लुकास रिएजेंट बोलते हैं। और अल्कोहल चैप्टर में आपको ये समझाएंगे कि लुकास रिएजेंट को हम लोग जब थ्री डिग्री अल्कोहल के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो मैंने जैसा कि अभी बताया कि HCl हो या फिर HBr हो, ये कार्बोकेटाइन के थ्रू जाते हैं और कार्बोकेटाइन की रिएक्टिविटी आपको पता है थ्री डिग्री के साथ सबसे ज़्यादा रिएक्टिविटी दिखाएगा, फिर टू डिग्री के साथ, फिर वन डिग्री के साथ। इसीलिए थ्री डिग्री अल्कोहल का अगर रिएक्शन करवाते हो आप इसके साथ तो ये बहुत जल्दी रिएक्शन करवाएगा, इसलिए टर्बिडिटी जो इसमें मिलने वाला था वो बहुत जल्दी मिल जाता है, इमीडिएटली मिल जाता है। लेकिन अगर टू डिग्री अल्कोहल के साथ करवाओगे तो ये इसको मिनट्स लग जाते हैं वही चीज सेम चीज करने में। और वन डिग्री अल्कोहल के साथ ये लिखते हैं नो टर्बिडिटी, मतलब NCERT लिखती है कि कोई रिएक्शन होगा ही नहीं, लेकिन रिएक्शन होता है बहुत स्लो होता है। तो अगर कभी ऑप्शन में आपके पास दोनों लिखा हो कि नो रिएक्शन और slow reaction, very slow reaction को टिक करोगे, क्योंकि NCERT वहां लिखती है नो रिएक्शन और यहाँ पे कुछ और लिख रही है। ठीक है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा वो चीज़।
मैंने वो आपको समझा दिया। अब NCERT क्या कहती है कि अगर मेरे को HCl का रिएक्शन करवाना है अल्कोहल के साथ, तो अगर सिर्फ HCl प्रेजेंट है और मुझे वन डिग्री या फिर टू डिग्री के साथ रिएक्शन करवाना है तो उसको करवाने में काफी दिक्कत है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, HCl का रिएक्शन करवाते समय ZnCl2 का यूज करते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है कि प्राइमरी और सेकेंडरी अल्कोहल जो है HCl के साथ उनको क्या देना पड़ता है, ZnCl2 देना पड़ता है अगर रिएक्शन करवाना है हमें। लेकिन टर्शियरी अल्कोहल जो है वो सिर्फ HCl अगर आप दोगे तब भी रिएक्शन करवा जाएगा। इससे वो इंडायरेक्टली ये बताना चाहते हैं कि रिएक्टिविटी ऑफ अल्कोहल जो है वो थ्री डिग्री का ज्यादा है, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री। तो यहाँ से वो इस तरीके से एसोसिएशन रीजन बना सकते हैं कि वो पहला एसोसिएशन लिख देंगे कि reactivity of alcohol is three degree सबसे ज्यादा, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री। रीजन में लिख देंगे ये पूरा लाइन, ठीक है। तो ये इसका रीजन हो जाएगा क्योंकि इंडायरेक्टली आपको वही समझाना चाह रहे हैं। सेम वो चीज इसके साथ भी कर सकते हैं, ये इसको भी रीजन दे सकते हैं कि थ्री डिग्री बहुत जल्दी टर्बिडिटी देता है, टू डिग्री उसके कम और वन डिग्री उससे भी। मेरे को एक क्वेश्चन मिला था जहाँ पे उन्होंने क्या किया था, अलग अलग टाइप के वन डिग्री अल्कोहल के साथ सिर्फ HCl का रिएक्शन करवाया था, फिर वन डिग्री अल्कोहल के साथ HCl plus ZnCl2 का रिएक्शन करवाया था। तो उसमें एक ऑप्शन पूछा था कि इनमें से कौन सा रिएक्शन शो नहीं करेगा। तो वन डिग्री के साथ अगर रिएक्शन करवा रहे हो HCl का तो उसको ZnCl2 देना पड़ता है, तब वो रिएक्शन शो करता है, क्योंकि बहुत स्लो करेगा नहीं तो। इसलिए जो वन डिग्री अल्कोहल के साथ HCl वाला था वो रिएक्शन शो नहीं करेगा, ऐसा उसमें हमने टिक। तो ये आपको ध्यान रखना है, वो NCERT यहाँ पे लिखती है कि अगर HCl के साथ रिएक्शन करवाना है वन डिग्री अल्कोहल के साथ तो आपको कैटलिस्ट देना पड़ता है। आगे समझ में इस तरीके से क्वेश्चन वहाँ पे फ्रेम कर सकते हैं। उसके बाद आपको और क्या क्वेश्चन मिलता है जो कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको मिलता है कि अगर आपको एल्काइल आयोडाइड बनाना है, मतलब आर आई बनाना है, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, सोडियम या फिर पोटेशियम आयोडाइड के साथ अल्कोहल का रिएक्शन करवा सकते हो, ठीक है। मतलब अगर आपको अगर आर आई चाहिए तो आप के आई या फिर एन ए आई का रिएक्शन करवा सकते हो, किसके साथ, आर ओ एच के साथ, ठीक। अच्छा, इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि ये जो रिएक्शन करवाते हो ये आप 95% ऑर्थोफॉस्फोरिक, 95% नहीं भी याद रखो कोई दिक्कत नहीं है, ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड के साथ करवाते हो। क्वेश्चन आपसे ये नहीं पूछेंगे, क्वेश्चन पूछेंगे कि हम लोग इसमें ऑर्थोफॉस्फोरिक यूज, एसिड यूज करें जिसका फॉर्मूला H three P O four होता है, चलो ठीक, हम लोग यहाँ पे H two S O four use क्यों नहीं करते, वो भी तो एसिड है, ये आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। तो इसका आंसर ये होता है कि जो अगर हम लोग पोटेशियम आयोडाइड का रिएक्शन करवा रहे हैं अल्कोहल के साथ, इसको मैं लिख देता हूँ, अगर मैं आर ओ एच का रिएक्शन करवा रहा हूँ के आई के साथ और इसमें मैं गलती से H two S O four ले लेता हूँ, तो ये क्या करता है, इस के आई को कन्वर्ट कर देता है एच आई में और एच आई फिर कन्वर्ट हो जाता है आई टू के अंदर, आयोडीन निकल जाता है इसमें से और ये रिएक्शन हो ही नहीं पाता, इसीलिए हम लोग ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड लेते हैं जिसके प्रेजेंस में ये चीज नहीं होती, ठीक है। आगे समझ में, तो ये इंपॉर्टेंट एसोसिएशन से बन सकता है, ये मैं मन से नहीं बता रहा हूँ, ये आपका इंटेक्स का क्वेश्चन है। फिर जो मैंने एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया था कि अगर आपसे वो ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी पूछते हैं अल्कोहल का विथ हेलोजन एसिड या हेलो एसिड्स, तो उसको आपको क्या देना है, थ्री डिग्री सबसे ज्यादा, फिर टू डिग्री वन डिग्री, क्यों, क्योंकि इसमें कार्बोकेटाइन बनता था। आगे समझ में, ये तो मैंने समझा दिया आपको। फिर मैंने आपको बता दिया था कि ये जो रिएक्शन दिया है इसमें सिंपल एच बी आर ही बनता है, तो ये आपको उसी तरीके से इस रिएक्शन को प्रोसीड करना है। फिर इसमें फॉस्फोरस एसिड बनता है, ये मैंने बता दिया आपको, आ, ये भी मैंने बता दिया। तो ये आपका ये पैराग्राफ हमने कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग नीचे देखते हैं जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है जहां से इजीली एसोसिएशन क्वेश्चन बन के आ सकता है। अभी जो आपने ऊपर सारे रिएक्शन देखे, इसमें हमने क्या बनाया था, इसमें हमने अल्कोहल से haloalkane या फिर एल्काइल हेलाइड्स बनाया था। अगर मैं आपको बोलता हूं कि ये सेम रिएक्शन आप यूज करो एराइल हेलाइड्स या फिर हेलो एरीन्स बनाने के लिए, तो आप बोलोगे नहीं, हम लोग इस रिएक्शन को हेलो एरीन्स या फिर एराइल हेलाइड्स बनाने के लिए यूज नहीं कर सकते। ये हो गया आपका एसोसिएशन। इनमें से कोई भी रिएक्शन दे देंगे और बोलेंगे कि we can not use this reaction for the preparation of aryl halides. Reason क्या होगा उसका, रीजन इसका होगा ये जो मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया। अब इस केस में जो आपने आर लिया था वो क्या था, एक एल्काइल ग्रुप था। अगर आपको हेलो एरीन बनाना है तो यहाँ पे आपको एराइल ग्रुप लेना होगा, मतलब कोई फेनाइल लेना होगा। तो अगर मैं उसको बनाता हूँ तो कुछ ऐसा दिखेगा, तो ये रहेगा आपका बेंजीन और मान लो ये रहा आपका OH, जहाँ पे आप पहले कुछ ऐसा लेते थे स्ट्रेट चेन में OH, जो कि जो कि ये एल्काइल ग्रुप होता था और ये OH होता था। अब आपने एक एराइल ग्रुप ले लिया और OH लगा दिया। अगर आपको haloarenes चाहिए तो ठीक है। अगर आप इसका रिएक्शन सेम किसी से भी करवाते हो, मान लो H C L Z N C L two के साथ करवाओगे तो ये रिएक्शन नहीं देगा, सिंपल। क्यों नहीं देगा आपको बताना है कि यहाँ पे देखो पाई बॉन्ड है, बेंजीन में पाई बॉन्ड होता है, ये पाई बॉन्ड इस OH के साथ रेजोनेंस दिखाता है और यहाँ पे पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आता है, क्योंकि ऑक्सीजन के पास क्या है, लोन पेयर्स है। तो अगर आप देखते हो तो यहाँ पे लोन पेयर, सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड है, तो यहाँ पे रेजोनेंस हो रहा है। तो यहाँ पे इस रेजोनेंस के कारण यहाँ पे एक पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाता है, जिसके कारण ये बॉन्ड सिंगल बॉन्ड से हटके इंटरमीडिएट डबल बॉन्ड हो जाता है, मतलब कि सिंगल बॉन्ड से ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है। इसी के, इसीलिए इसको तोड़ना जो है मुश्किल हो जाता है। वही यहाँ पे लिखा है कि ये जो मेथड है ये एप्लीकेबल नहीं है अगर हमें एराइल हैलाइड्स बनाना है। क्यों? क्योंकि जो कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड है, कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड है फिनॉल्स के केस में, उसमें पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाता है, इसलिए उसको ब्रेक करना मुश्किल। आगे समझ में इंपॉर्टेंट चीज। तो यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया। तो अब आते हैं हम लोग सेवन नंबर रिएक्शन पे। तो सेवन नंबर रिएक्शन में आपको क्या दिखता है कि ऐसा रिएक्शन हमने पहले ही हाइड्रोकार्बन ने कर लिया है, जहां पे आपको दिखता था कि अगर हेलोजन दिया जाता था यूवी लाइट के प्रेजेंस में या फिर हीट के प्रेजेंस में, तो हमें फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करवाना पड़ता था, जहां पे एक रेडिकल बनता था, उसके बाद हम लोग वहां पे सीएल को जोड़ते थे, ठीक है। अब बेसिकली आपसे इसमें कैसे टाइप के क्वेश्चन पूछ सकते हैं, एक तो आपको सीधे सीधे रिएक्शन दे देंगे तो उसमें आपको सब्स्टिट्यूशन करना पड़ेगा। तो कैसे होता है सब्स्टिट्यूशन? तो देखो इसमें बेसिकली दो टाइप के प्रोडक्ट बनेंगे, क्योंकि यहाँ पे अलग अलग टाइप के हाइड्रोजन है, तो आप उस दोनों हाइड्रोजन पे जोड़ सकते हो, अलग अलग आपका प्रोडक्ट बनेगा। तो जैसे आप इसमें देखोगे तो ये पहले तो आपको देखना है कि कैसा है, सिमेट्रिकल है या अनसिमेट्रिकल। तो आपको दिख रहा है सिमेट्रिकल है, इसको मैं यहाँ बीच से हाफ हाफ में बांट सकता हूँ, तो मतलब आपको सिर्फ एक तरफ का देखना है, उतने ही आपके नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स बनेंगे। जैसे आपको दिख रहा है कि यहाँ पे सिर्फ दो टाइप के हाइड्रोजन है, एक ये वाला, अगर मैं यहाँ पे जोड़ूंगा तो अलग प्रोडक्ट बनेगा, और अगर मैं यहाँ पे सीएल जोड़ता हूँ तो अलग प्रोडक्ट बनेगा। इसलिए आपको यहाँ पे दो प्रोडक्ट बनता है, क्या क्या, एक हो गया C H three, C H two, C H two, C H two C L, क्योंकि एक एच हटके सी एल लग गया यहाँ पे। और दूसरा आपका बन सकता है, एक तो हमने इस एच पे जोड़ दिया, अब हम लोग इस एच पे जोड़ेंगे तो आपका same C H three, C H two, C H C L, आगे समझ में यही दो प्रोडक्ट बनेगा। अगर आप किसी को दिमाग में आ रहा है कि मैं यहाँ जोड़ूंगा तब, तब इस केस में आप नंबरिंग इधर से करोगे तो आपका सेम यही प्रोडक्ट बनेगा जो कि आपने यहाँ पे किया, ठीक है। मतलब क्लोरीन जो है वो टू नंबर कार्बन पे ही आएगा, इसलिए हम लोग सिमेट्रिकल अगर कार्बन है तो उसको हाफ में डिवाइड करते हैं और एक साइड का देख लेते हैं, उतने ही नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स आपके बनेंगे। मतलब अगर कोई पूछता है कि इसमें कितने नंबर ऑफ मोनोक्लोरिनेटेड प्रोडक्ट्स बन रहे हैं तो आप बोलते हैं दो, ठीक है। तो सिमेट्रिकल अगर कभी भी होगा तो उसको तो ऐसे सॉल्व कर लेना, हाफ में डिवाइड कर लेना, एक साइड का देखना कि कितने टाइप के कार्बन यहाँ पे है, कि अगर मैं वहाँ जोड़ूंगा तो अलग टाइप का बनेगा, तो जितने अलग टाइप्स के हाइड्रोजन होंगे उतने ही टाइप्स के आपके कंपाउंड बनेंगे। तो ये तो हो गया आपका एक टाइप का क्वेश्चन जिसमें वो आपसे नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स पूछ। दूसरा वो क्या कर सकते हैं कि आपको वो पहले फॉर्मुला दे देंगे, सी फाइव एच ट्वेल्व में मान लेता हूँ आपको कि उन्होंने एक फॉर्मुला दिया, बोल रहे हैं कि इसका एक स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है। वो स्ट्रक्चर वो आपसे पूछ रहे हैं, इन्फॉर्मेशन उन्होंने क्या दिया है कि अगर मैं इसमें सी एल टू का रिएक्शन करवाता हूँ एच के प्रेजेंस में, मतलब मोनोक्लोरिनेशन करवाता हूँ, वो ऐसे लिखें कि अगर मैं इसका मोनोक्लोरिनेशन करवाता हूँ तो मुझे सिर्फ एक ही टाइप का प्रोडक्ट मिल रहा है। इससे वो इनडायरेक्टली आपको ये बताना चाह रहे हैं कि मतलब इस वो जो स्ट्रक्चर होगा इसका, उसमें सिर्फ एक ही टाइप का हाइड्रोजन होगा, मतलब बाकी सारे हाइड्रोजन इक्विवेलेंट हो गए उस हाइड्रोजन के इक्वल। तो आप मुझे इसका स्ट्रक्चर बता दो। कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को, तो आपको सोचना है कि अगर मैं सी फाइव एच ट्वेल्व का स्ट्रक्चर बनाना जाऊँ, मतलब ये एल्केन है, तो अगर मैं इसका स्ट्रक्चर बनाना जाऊँ तो एक तो हो सकता है ऐसे सीधे सीधे लगा दूँ मैं। इस केस में अगर आप देखने जाओगे तो यहाँ पे सिमेट्रिकल है, तो आपको दिख सकता है यहाँ पे इधर ये एक टाइप का हाइड्रोजन है, ये एक टाइप का हाइड्रोजन है और ये एक टाइप का हाइड्रोजन, तो यहाँ पे आपके तीन टाइप के प्रोडक्ट्स बन जाएंगे, तो ये तो हो नहीं सकता। फिर दूसरा आप बना सकते हो ऐसा कुछ, चार कार्बन सीधे में लगा दिया, एक यहाँ पे लगा दिया। इसमें देखोगे तो इसमें ये और ये कार्बन इक्विवेलेंट है, क्योंकि आप में लगाओगे तो नंबरिंग उधर से करोगे तो वन नंबर पे आएगा। दूसरा ये हो सकता है, और तीसरा ये हो सकता है, चौथा ये हो सकता है। तो यहाँ पे चार टाइप के प्रोडक्ट आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तीसरा क्या कर सकते हैं कि वो आपने यहाँ पे पहले एक लगाया था, अब यहाँ पे दो लगा देंगे एक ही कार्बन पे, तो ये आपका लास्ट आइसोमर है, ठीक है। इसके बाद आप कोई नहीं बनाओगे, तो ये आपका बन गया। अगर आप इसमें देखोगे तो इसमें ये रहा सी एच थ्री, ये रहा सी एच थ्री, ये रहा सी एच थ्री, ये रहा सी एच। अगर आप देखते हो तो ये सारे के सारे सिमेट्रिकल है, चाहे आप इस पे लगाओ, इस पे लगाओ या फिर इस पे लगाओ, आपका सारा प्रोडक्ट एक ही होगा, क्योंकि उसी से आप नंबरिंग स्टार्ट करोगे। और इस पे इसके पास कोई हाइड्रोजन है ही नहीं, तो इसमें आप लगा ही नहीं सकते। तो यही आपका आंसर हुआ। मतलब ये जो इन्होंने बोला था इन्फॉर्मेशन, तो उसके अकॉर्डिंग आप ये स्ट्रक्चर नहीं दे सकते, ये स्ट्रक्चर नहीं दे सकते, आप, आपका आंसर ये हुआ, ये आपको करना पड़ता है। तो ये मैंने दोनों टाइप के क्वेश्चन बता दिए जो ये यहाँ पे आपसे पूछते हैं इस रिएक्शन के थ्रू। और इस सेक्शन में करना क्या होता है, आपको एच हटा के सी लगाना पड़ता है रेडिकल बना के। ये हमने मैकेनिज्म देख लिया वहाँ पे। प्रोडक्ट्स क्या बनेंगे वो भी मैंने बता दिया आपको, इसमें जो क्वेश्चन बता बनता है वो भी मैंने आपको बता दिया। तो इस सेक्शन को एक बार NCERT देख लेते हैं। तो जो मैंने बताया था आपको कि यहाँ पे आइसोमेरिक मिक्सचर्स बनता है, अच्छा, और यहाँ पे यील्ड कम होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे मिक्सचर्स बन रहे हैं, तो कोई एक पर्टिकुलर कंपाउंड नहीं बन रहा है, इसलिए आपका जो आपको चाहिए था प्रोडक्ट वो एकदम प्योर फॉर्म में नहीं मिलेगा आपको, इसलिए यहाँ पे यील्ड जो है वो कम होता है। ये आपको ध्यान रखना है कि अगर आप फ्री रेडिकल हेलोजिनेशन करवा रहे हो तो इसमें आपको यील्ड जो है वो प्योर नहीं मिलता है, इसलिए यील्ड आप कह सकते हो कि आपको लो यील्ड मिल रहा है, मतलब आपको कम अमाउंट में जो आपको चाहिए था वो मिल रहा है। वो सेम चीज़ यहाँ पे की हुई है, सी एक बार यहाँ पे लगाया एंड में, एक बार सी यहाँ पे लगाया है, क्योंकि टू डिग्री रेडिकल जो होगा वो ज़्यादा स्टेबल होगा, इसलिए इसको मेजर हम लोग बोलेंगे। अब आते हैं हम लोग अगले रिएक्शन पे। तो अगले रिएक्शन पे आते हो तो यहाँ पे आपको दिखता है एट नंबर रिएक्शन, जहाँ पे क्या किया है कि एक एल्कीन दिया है, ठीक है, और एच एक्स के साथ रिएक्शन है। ये रिएक्शन आपने पहले देखा हुआ है। जब भी एल्कीन होता था और एच एक्स मतलब halogen acid H B R, H C L, H I, इनके साथ रिएक्शन होता था, तो आपको दिमाग में स्ट्राइक करना चाहिए अरे ये तो मार्कोनिकोव रिएक्शन था जो कि हमने पहले देखा है। और मार्कोनिकोव लगता है इसमें हमें याद आना चाहिए, लेकिन लगाना नहीं है। हमें करना क्या होता है, इसमें कार्बोकेटाइन बनाते हुए फिर जहाँ पे प्लस आएगा वहीं पे हम लोग हेलोजन लगाते हैं अपना, और इस तरीके से हम लोग प्रोसीड करते हैं। डबल बॉन्ड टूट जाता है और यहाँ पे हेलोजन जुड़ जाता है। तो इसमें क्या करेंगे, ये तो आपका सिमेट्रिकल है तो इसमें कहीं भी जोड़ोगे एक ही बात है, तो यहाँ पे सी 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 हो जाएगा और यहाँ पे एक्स लग जाएगा, ठीक है। इस टाइप का कुछ आपका बन जाता है, मतलब क्या बन जाता है आपका एल्काइल हैलाइड बन जाता है। तो एट आपको समझ में आ गया कि कौन सा रिएक्शन है जो कि हमने पहले ही कर लिया है। अगर इसको जिसको समझ नहीं आ रहा है वो हाइड्रोकार्बन की वीडियो देख के उसको रिवाइज करके तब ज़्यादा वो समझ पाएगा यहाँ पे। हाँ, तो नाइन नंबर रिएक्शन पे आते हैं। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये सिमेट्रिकल नहीं है, तो इसमें हम लोग मार्कोनिकोव लगाते, मतलब लगा तो सकते हैं लेकिन लगाएंगे नहीं, क्योंकि अगर रीअरेंजमेंट वाला केस आ जाता है तो उसमें गलत हो जाता है आंसर। इसमें हम लोग क्या करेंगे, कार्बोकेटाइन बनाएंगे और जहाँ पे प्लस साइन आ रहा है वहाँ पे हेलोजन को जोड़ देंगे। तो आप करोगे क्या, सी एच थ्री है, यहाँ पे बॉन्ड को तोड़ दोगे तो मैं एक बार प्लस यहाँ लगा सकते हैं, लेकिन ये उतना स्टेबल नहीं होगा, तो इसलिए आप क्या करोगे यहाँ पे लगाओगे, क्योंकि यहाँ पे टू डिग्री आपको कार्बोकेटाइन मिल रहा है। सी एच प्लस यहाँ पे लगाया आपने, बॉन्ड तोड़ दिया, यहाँ पे सी एच टू है। तो क्या करोगे, जो नेगेटिव पार्ट है, जो आयोडीन है, उसको आप प्लस के साथ जोड़ोगे, तो यहाँ पे आपने प्लस के साथ आयोडीन को जोड़ दिया और जो H प्लस था उसको आप किसके साथ जोड़ोगे, बगल वाले जहाँ पे आपने नेगेटिव साइन डालता तो यहाँ पे सी एच थ्री हो जाएगा। इस तरीके से आपको कंपाउंड बनाना पड़ता है। तो ये मार्कोनिकोव वाला है, ये काफी यूज होता है, तो उसको ध्यान से रखना। अगर समझ इसको हम लोग देख लेते हैं NCERT से, तो मैंने कुछ मार्क नहीं किया क्योंकि ये ऑलरेडी हमने पढ़ लिया है कहाँ पे, हाइड्रोकार्बन, तो उसको वहाँ से देख के इसमें मेजर माइनर मैंने बता दिया। मेजर कौन सा बताए बनाएंगे जिसमें ज़्यादा स्टेबल कार्बोकेटाइन बन रहा है वो, वो वाला आपका मेजर हो जाएगा, और माइनर हो जाएगा जिसमें अनस्टेबल कार्बोकेटाइन बन रहा है, जो कि मैंने दिखाया था कि साइड में हम लोग नहीं लगा रहे हैं क्योंकि वहाँ पे माइनर बन रहा है, इसलिए हम लोग बीच वाले में लगा रहे हैं। आगे चलते हैं अगले रिएक्शन पे। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है टेन नंबर रिएक्शन, जहाँ पे क्या किया है, एक एल्कीन फिर से दिया है और यहाँ पे बी आर टू के साथ रिएक्शन। मैंने बताया था जैसे आपको बी आर टू के साथ रिएक्शन दिखे तो आपको खुद समझ आना, यहाँ पे रिप्रेजेंट नहीं किया है, वहाँ पे भी हमने क्वेश्चन देखा था जहाँ रिप्रेजेंट नहीं किया था, बी आर टू दिया है तो मतलब सी सी एल फोर दिया होगा, ठीक है। और B R two C C L four के प्रेजेंस में क्या कैसा कलर दिखाता है, रेडिश ऑरेंज कलर दिखाता है, सर रेडिश ब्राउन दिया है NCERT में, तो वो कंफ्यूज मत होना, उसमें सेम ही चीज, reddish brown reddish orange colour दिखाता है बी आर टू।
किसके प्रेजेंस में? CCl4 के। जब ये एल्कीन के साथ रिएक्ट कर जाएगा तो Br2 क्या हो जाएगा, वहां से हट जाएगा और जाके एल्कीन में ऐड हो जाएगा। तो उस केस में क्या होगा कि अब CCl4 खाली है तो वो अब कलरलेस हो जाएगा। इसको हम लोग यूज करते थे as a test for unsaturated. Important चीज आपको याद आना चाहिए NCERT का। करना क्या होता था इसमें, सीधे सीधे आप पाई बॉन्ड तोड़ोगे और अलग अलग कार्बन पे Br जोड़ दोगे। इसमें आपका बनता क्या था, विसिनल डाइहेलाइड बनता था, वेरी इंपॉर्टेंट। एक हमने देखा था जहाँ पे जेमिनल डाइहेलाइड बनता था, इसमें आपका क्या बन रहा है, विसिनल डाइहेलाइड बन रहा है। तो ये आपका बन गया C single bond C, Br एक में जोड़ दोगे, एक में Br जोड़ दोगे तो विसिनल डाइहेलाइड बन जाता है। तो इसको NCERT से देख लेते हैं। तो NCERT से आपको दिख रहा है कि विसिनल डाइब्रोमाइड यहाँ बना है, कलरलेस है, और इसको टेस्ट फॉर अनसैचुरेशन के हम लोग करते हैं। अब आते हैं हम लोग एग्जाम्पल 6.3 में और देखते हैं यहाँ पे क्या पूछा। तो यहाँ पे बोला है कि इसमें कंपाउंड दिया है, बोल रहे हैं कि इसमें मेरे को सारे के सारे मोनोक्लोरिनेटेड प्रोडक्ट्स बना के दो। तो इस कंपाउंड का स्ट्रक्चर बना लेते हैं खोल के, तो बनाते हैं, आ जाओ। अब मैंने क्योंकि आपको सिखा दिया कैसे करना है, तो ये आपको आना चाहिए ऑलरेडी कि कंडेंस फॉर्म को कैसे खोल के लिखते हैं। तो अगर आप इसको खोल के लिखोगे तो यहाँ पे दिख रहा है कि सी एच थ्री दो बार जुड़ा हुआ है किस पे, सी एच के ऊपर, तो यहाँ पे दो सी एच थ्री लगा दोगे इस पर, और आपको क्या दिख रहा है कि सी एच जुड़ा है सी एच टू और फिर सी एच टू जुड़ा है सी एच थ्री। तो ये आपका स्ट्रक्चर बन गया। और कहने कि इसका मुझे मोनोक्लोरिनेटेड जितने प्रोडक्ट्स बन सकते हैं वो बना के दो। तो मैंने आपको क्या बोला था, अगर सिमेट्रिकल है तो आप उसको हाफ में डिवाइड करो और एक तरफ का गिन लो, जितने गिनोगे उतने ही होंगे प्रोडक्ट्स, ठीक है। लेकिन अगर अनसिमेट्रिकल है तो आपको सारे कार्बन गिनने हैं जो जो अलग अलग हैं। तो यहाँ पे आपको पहले दिख रहा है कि ये दोनों जो हैं, ये और ये, ये दोनों सेम है, क्योंकि अगर आप यहाँ से लगाओगे तो नंबरिंग यहाँ से करोगे तो वो भी वन पे आएगा, इधर से लगाओगे तो नंबरिंग यहाँ से करोगे वो भी वन पे आएगा। तो ये आपका पहला टाइप का हाइड्रोजन हुआ, तो इसको हम लोग ए ए लिख देते हैं। दूसरा आप यहाँ पे लगा सकते हो, तो ये आपका बी हुआ, मतलब बी टाइप का हाइड्रोजन हुआ। तीसरा आप यहाँ लगा सकते हो तो ये भी अलग होगा, तो ये सी टाइप का और यहाँ पे डी टाइप का। तो अगर अनसिमेट्रिकल है आप सारे को गिनते हो जितने भी अलग हैं आपके, और वही आपके प्रोडक्ट्स होंगे, तो मतलब यहाँ पे चार टाइप के मोनोक्लोरिनेटेड प्रोडक्ट्स बन सकते थे। तो अगर कभी इनडायरेक्टली घुमा के पूछते हैं कि हमारे पास ऐसा एक फॉर्मूला वाला कंपाउंड है, उसके चार मोनोक्लोरिनेटेड प्रोडक्ट्स बन सकते हैं, तो इसका स्ट्रक्चर बनाओ। तो आप स्ट्रक्चर इसमें जहाँ पे आप ऐसा बना सकते थे, सी एच टू को सीधा जोड़ सकते थे, मतलब सीधे एन पेंटेन बना सकते थे, लेकिन वो आप नहीं बनाओगे। क्यों? क्योंकि इस केस में ये बोल रहे हैं कि हमें चार प्रोडक्ट चाहिए, तो यहाँ पे आपको ऐसा बनाना पड़ेगा। आगे समझ में, क्योंकि अगर आप पेंटेन बना दोगे, बना के देखते हैं, अगर आप पेंटेन बना दोगे तो उस केस में क्या हो जाएगा, सिमेट्रिकल जैसा हो जाएगा। और अगर आप इसको बनाने जाओगे तो इसमें कितने टाइप का हाइड्रोजन है, एक दो तीन, यहाँ पे लगा सकते हो। आगे समझ में, तो यहाँ पे तीन टाइप के प्रोडक्ट्स आपके बन सकते थे। यहाँ पे इन्होंने बोला है चार मिलने चाहिए, तो चार के लिए आपको ऐसे ही बनाना पड़ेगा। आगे समझ में, इस तरीके से वो क्वेश्चन आपसे फ्रेम कर सकते हैं। अब आते हैं हम लोग अगले रिएक्शन पे। तो अभी तक हमने क्या क्या देख लिया, तो अभी तक हमने देख लिया कि पहले अल्कोहल के थ्रू कैसे हम लोग एल्काइल हैलाइड्स बना सकते हैं। उसमें हमने ये देखा कि अल्कोहल से हम लोग हेलोएरीन जनरली नहीं बनाते हैं, क्यों? क्योंकि उसमें पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाता है, तो दिक्कत होता है आपको इस प्रोसेस, मतलब ये जो ऊपर प्रोसेस आपने यूज़ किया इसके थ्रू आप नहीं बनाते हो, क्यों? क्योंकि इसमें पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आने के कारण वो जो OH वाला बॉन्ड है उसको तोड़ने में दिक्कत आती है। फिर हमने नीचे जो ये रिएक्शन देखी यहाँ से यहाँ तक, ये हमने देखा हाइड्रोकार्बन से कैसे आप एल्काइल हैलाइड्स बना सकते हो, जो कि हमने ऑलरेडी हाइड्रोकार्बन चैप्टर में डिस्कस कर लिया था ये सारे रिएक्शंस। अब हम लोग देखने जा रहे हैं इंपॉर्टेंट चीज, हेलोजन एक्सचेंज का रिएक्शन। इंपॉर्टेंट रखना है कि ये जो दोनों रिएक्शन आप देखने जा रहे हो ये हेलोजन एक्सचेंज के अंदर फॉल करता है, क्योंकि आपसे which of the following reaction comes under halogen exchange, या इनमें से कौन सा हेलोजन एक्सचेंज वाला रिएक्शन है, तो आपको पता होना चाहिए कि हेलोजन एक्सचेंज का रिएक्शन क्या होता है। सिंपल नाम में बता रहा है कि आपका एक हेलोजन दूसरे हेलोजन का एक्सचेंज करेगा, ठीक है। इसमें दो रिएक्शन आपको याद रखना है, दोनों का नाम है, तो ये नेम रिएक्शन हो गई। एक का नाम है स्वार्ट्ज रिएक्शन, एक का नाम है फिंकलस्टीन। याद ही कर लो कि हेलोजन एक्सचेंज में दो रिएक्शन आते हैं, स्वार्ट्ज रिएक्शन और फिंकलस्टीन रिएक्शन। अब आपको हेलोजन एक्सचेंज में याद क्या रखना है, पहले तो मैंने बता दिया कि ये दोनों रिएक्शन आपके हेलोजन एक्सचेंज के अंदर आते हैं, इंपॉर्टेंट चीज, जिसमें दो नाम मैंने बताया, एक फिंकलस्टीन एक स्वार्ट्ज रिएक्शन, ठीक है। दूसरा आपको क्या याद रखना है कि ये जो दोनों ही रिएक्शन है, इन दोनों ही रिएक्शन में जो रिएक्टेंट होता है वो एल्काइल ब्रोमाइड या फिर एल्काइल क्लोराइड होता है, ठीक है। मतलब कि यहाँ जो आर एक्स आपको दिख रहा है, ये यहाँ पे कोई एल्काइल ग्रुप होगा और यहाँ पे एक्स की जगह या तो सी एल हो सकता है या फिर बी आर हो सकता है। सेम यहाँ भी चीज़ है, यहाँ पे बी आर की जगह सी एल भी हो सकता है। तो दोनों ही केस में जो रिएक्टेंट है वो या तो एल्काइल क्लोराइड होगा या तो एल्काइल ब्रोमाइड होगा। इससे आप दोनों में बनाते क्या हो, मैं दोनों का बताता हूँ। एक में आप बनाते हो एल्काइल आइडाइड और एक में बनाते हो आप एल्काइल फ्लोराइड, क्योंकि क्लोरीन और ब्रोमीन तो आपने यूज किया रिएक्टेंट में, तो प्रोडक्ट में आपको कुछ अलग चाहिए, तो एक में आप एल्काइल फ्लोराइड बनाते हो, एक में एल्काइल आइडाइड बनाते हो। किसमें कौन सा बनता है ये कंफ्यूजन होता है, तो इसको याद रखने के लिए एक ट्रिक याद रखते हो कि जो स्वार्ट्स रिएक्शन है उसको आप याद रखो, स्वार्ट्स में बनता है आपका फ्लोराइड। कैसे बनता है याद रखो, स्वाइन फ्लू, स्वाइन फ्लू में जो एस है उससे स्वार्ट्स हो गया और फ्लू में जो एफ है उससे हो गया आपका फ्लोराइड, मतलब कि स्वार्ट्स रिएक्शन में आपका बनता है फ्लोराइड, ठीक है। इसको आप स्वाइन फ्लू से याद रख। अच्छा, तो आपका क्या होगा इसमें सिंपल याद रखना है कि अगर स्वार्ट्स रिएक्शन में अगर फ्लोराइड बनना है तो आपको सीधे सीधे क्या करना है, बी आर हटाना है और एफ लगा देना है, मतलब कि यहाँ पे C H three B R था, अब आपका ये बन जाएगा C H three fluoride. Important चीज़ कि इसमें जो रिएजेंट यूज होता है वो क्या होता है, कोई भी मेटल फ्लोराइड यूज होता है, जिसमें यहाँ पे या तो ए जी एफ हो सकता है या फिर और एग्जाम्पल है जो कि NCERT खोल के मैं बताता हूँ। तो इंपॉर्टेंट क्या याद रखना है कि अगर ए जी एफ का रिएक्शन दिख रहा है, मतलब फ्लोराइड का रिएक्शन दिख रहा है एल्काइल ब्रोमाइड के साथ, तो वो रिएक्शन है स्वार्ट्स रिएक्शन। क्यों? क्योंकि स्वार्ट्स का सिनोनिम हमने एक न्यूमोनिक बनाया स्वाइन फ्लू, स्वाइन में एस जो है वो स्वार्ट्स को रिप्रेजेंट कर रहा है और फ्लू जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है फ्लोराइड को। अच्छा, अब दूसरा चीज़ जो बचा वो है बचा आपका फिंकलस्टीन रिएक्शन। तो फिंकलस्टीन में क्या बनेगा, आइडाइड बनेगा। उसमें क्या करना होगा, आपको एक्स हटाना होगा और आई लगाना होगा, मतलब आर आई आपका यहाँ पे बनता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने बता दिया। याद ये रखना है कि इसमें जो एन ए आई का रिएक्शन हम लोग करवा रहे हैं एल्काइल क्लोराइड या फिर ब्रोमाइड के साथ, उसमें हम लोग एक ड्राई एसीटोन यूज करते हैं। तो इसमें आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं कि ये जो हम लोग ड्राई एसीटोन यहाँ पे यूज कर रहे हैं, तो ड्राई एसीटोन क्यों यूज करते हैं, मतलब एन ए आई को हम लोग डायरेक्टली रिएक्ट करवा सकते थे, तो इसको हम लोग ड्राई एसीटोन में क्यों यूज करते हैं? इसका जो रीजन है वो ये है कि जब आप आर सी एल या फिर आर बी एल का रिएक्शन करवा रहे हो एन ए आई के साथ, तो यहाँ पे आपका जो प्रोडक्ट बन रहा है उसमें आर आई के साथ एन ए सी एल या फिर एन ए बी आर भी बनता है, डिपेंडिंग ऑन कि कौन सा हेलोजन आपने लिया है। अब ये जो एन ए सी एल और एन ए बी आर है ये एक्यूमुलेट होते रहेगा तो रिएक्शन आगे फॉरवर्ड जाने में दिक्कत होगी। तो इसको आप लोग को क्या करवाना होता है, प्रेसिपिटेट करवाना पड़ता है। तो इसी के लिए हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं ड्राई एसीटोन को। क्यों? क्योंकि ड्राई एसीटोन जो है वो एन ए सी एल और एन ए बी आर को अपने अंदर प्रेसिपिटेट करवा लेता है और फॉरवर्ड रिएक्शन को एनकरेज करता है। और ये ऐसा क्यों होता है कि ये आपने ऑलरेडी इक्विलिब्रियम में पढ़ा है ली चैटलियर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये आपका इजीली एसोसिएशन क्वेश्चन बना सकते हैं यहाँ पे कि ड्राई एसीटोन यूज किया जाता है फिंकलस्टीन रिएक्शन में, सही बात। रीजन क्या हो सकता है, रीजन हो सकता है because it favours forward reaction according to Le Chatelier's principle. आगे समझ में। दूसरा मैंने बताया था कि जो आपका स्वार्ट्स रिएक्शन है उसमें हम लोग मेटलिक फ्लोराइड्स यूज करते हैं। तो एक तो उसका एग्जांपल था ए जी एफ, उसके अलावा जो दूसरा एग्जांपल यहाँ पे है जो आपको ध्यान रखना है वो है एच जी एफ टू हो सकता है, ठीक है, कोबाल्ट मेटल हो सकता है या फिर एस बी हो सकता है, ठीक है। ये तीन आपको याद रखना है क्योंकि ऑप्शन दे सकते हैं which of the following will not be use in Swarts reaction. तो आपको पता होना चाहिए कि ये चार तो यूज पक्का। आगे समझ में ऐसे क्वेश्चन मेरे को मिले हैं तो अभी मैं आपको बता रहा हूँ कैसे याद रखते हैं, बता दिया इन दोनों रिएक्शन को, इसको हेलोजन एक्सचेंज बोलते हैं ये मैंने बता दिया, ड्राई एसीटोन क्यों यूज करते हैं ये बता दिया, मेटलिक फ्लोराइड्स कौन कौन से होते हैं ये बता दिया, ये यही सारे क्वेश्चन आपके यहाँ पे यहाँ से बन सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं अगले रिएक्शन। तो अब आते हैं हम लोग थर्टीन नंबर रिएक्शन में। तो थर्टीन नंबर रिएक्शन में आपको क्या दिख रहा है कि आपका एक टॉलुइन दिया हुआ है, ठीक है, मतलब बेंजीन रिंग पे मिथाइल ग्रुप लगा है और हेलोजन के साथ इसका रिएक्शन हो रहा है, किसके प्रेजेंस में, तो आयरन कैटलिस्ट के प्रेजेंस में हो रहा है और यहाँ पे जो कंडीशन है वो डार्क है, मतलब कि यहाँ पे लाइट नहीं है, वेरी इंपॉर्टेंट। अगर लाइट होता तो क्या फेवर हो जाता आपका, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन फेवर हो जाता, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, जहाँ पे उसमें हम लोग क्या करते हैं, अगर मान लो सेम चीज होता, यहाँ पे लाइट लिखा होता, उस केस में हम लोग जो अभी करने वाले वो नहीं करते, बल्कि हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे एक एच हटा के यहाँ सी लगा देते हैं, ये आपका पता। लेकिन क्योंकि यहाँ पे डार्क लिखा है तो अब हम लोग सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं करवाएंगे, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन नहीं करवाएंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। तो इस केस में हम लोग को पता होना चाहिए कि अगर एफ प्रेजेंट है तो एफ आपका एक लिविस एसिड है। तो हमने हाइड्रोकार्बन में पढ़ा था लास्ट के रिएक्शन में कि अगर लिविस एसिड हो, हेलोजन हो, तो वो हेलोजनेशन रिएक्शन करवाता है, जो कि इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है, जो कि इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। और इस केस में आपको क्या करना पड़ता था, इस केस में आपको एक एच हटाना पड़ता था और उसके जगह हेलोजन को लगाना पड़ता। अब एच कहाँ से हटाओगे? डिपेंड करता है कि यहाँ पे जो ऑलरेडी प्रेजेंट ग्रुप है, पहले से जो ग्रुप लगा हुआ है वो कैसा डायरेक्टिंग है, ऑर्थो डायरेक्टिंग है, पैरा डायरेक्टिंग है या फिर मेटा डायरेक्टिंग है। तो आपको पता है जो सी एच थ्री है वो ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग होता है। ये जिसको नहीं समझ आ रहा है वो हाइड्रोकार्बन देख के है, वहाँ पे लास्ट वीडियो में बेंजीन वाले मैंने समझाया ये चीज़। तो सी एच थ्री आपका क्या है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होता है। तो इसलिए आपको जो हेलोजन है वो दो जगह लगाना है, ऑर्थो पे पैरा पे, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे आपका दो आंसर बनेगा, आ, ये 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 सी एच थ्री है तो इसका ऑर्थो पोजीशन एक तो ये रहा एक्स प्लस दूसरा बनेगा आपका सेम बेंजीन बना दिया आपने, सी एच थ्री ये रहा, और पैरा पोजीशन इसका हो गया ये, ठीक है। ये आपने बना दिया ऑर्थो मेटा पैरा, तो मेटा पे आपने यहाँ पे नहीं लगाया, ठीक है, ऑर्थो पे लगा दिया और पैरा पे लगा दिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है, अगर मैं आपसे पूछूँ कि इन दोनों में से मेजर कौन है तो आप बोलोगे पैरा मेजर है। दूसरा क्वेश्चन, NCERT लाइन लिखती है कि ये जो ऑर्थो पैरा बना आइसोमर, ये दोनों आइसोमर्स हैं, ये जो दोनों आइसोमर्स बने इनको इजीली सेपरेट किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि इनका मेल्टिंग पॉइंट का डिफरेंस अच्छा होता है, और मेल्टिंग पॉइंट किसका ज़्यादा होता है अगर मैं पूछूँ तो पैरा का ज़्यादा होता है। ये हमेशा याद रखना है, हमेशा याद रखना है कि हमेशा जो मेल्टिंग पॉइंट है वो सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल्स का ज़्यादा होता है, क्योंकि उसकी पैकिंग अच्छी हो जाती है। तो ये आपका रीजन है जो कि NCERT इनडायरेक्टली उसने हाइड्रोकार्बन बताया था, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि मेल्टिंग पॉइंट की जब भी बात आएगी तो आपको सिमेट्री देखना है, जो ज़्यादा सिमेट्रिकल होगा उसकी मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होगी। इस केस में आपको पता है पैरा ज़्यादा सिमेट्रिकल है इसलिए उसकी मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होती है, इसलिए इस, इन दोनों आइसोमर्स को ईजिली सेपरेट किया जा सकता है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि यहाँ पे मान लो दो बने कंपाउंड ए बी और बोल रहे हैं कि ए और बी को हम लोग इजीली सेपरेट कर सकते हैं। एसर्शन रीजन हो सकता है कि इन दोनों का जो मेल्टिंग पॉइंट डिफरेंस है वो काफी, या फिर पैरा काफी सिमेट्रिकल, तो दोनों रीजन सही है। दूसरा चीज, अब यहाँ पे क्योंकि हमने एक्स टू लेके यूज किया था तो यहाँ पे आयोडीन हो सकता है, फ्लोरीन हो सकता है, सी एल बी आर कुछ भी हो सकता है। तो सी एल बी आर तो चलो ईजी है, वो तो हो जाएगा। अगर यहाँ पे फ्लोरीन होता, एफ टू होता, तो उसमें आपको ध्यान रखना है कि फ्लोरीन के केस में ये रिएक्शन हम लोग नहीं करते हैं क्योंकि बहुत हाई रिएक्टिव होता है, ठीक है, तो बहुत एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगा तो वो नहीं करेंगे हम लोग। लेकिन आयोडीन के साथ हम लोग रिएक्शन कर सकते हैं, लेकिन उसका एक कंडीशन है कि अगर आप यहाँ पे आई टू यूज कर रहे हो तो उसके साथ आपको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज करना पड़ता है, या तो एच एन ओ थ्री या फिर एच आई ओ फोर, जो कि क्या करता है कि अगर इस केस में जब आयोडीन सब्स्टिट्यूट होगा तो एक आई बचा होगा, और यहाँ से आपने क्या सब्स्टिट्यूट किया था, हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट किया था, तो वो एच निकलेगा, तो वो एच आई बनाएगा। इस एच आई को वापस से आयोडीन को में कन्वर्ट होने से ये दोनों जो एजेंट्स आपने यूज किया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ये रोक, ठीक है, इसलिए ये करवाना पड़ता है। अगर आपको आयोडीन के साथ ये रिएक्शन करवाना है तो उस केस में आपको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज करने पड़ते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ये NCERT का लाइन है, इसलिए वो पूछ लेंगे स्टेटमेंट से, ठीक है। तो इसको एक बार NCERT खोल के देख लेते हैं क्या लिखती है NCERT. तो जैसे कि मैंने बताया कि आयरन या फिर आयरन क्लोराइड इस रिएक्शन में हम लोग यूज कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि दोनों जो है आपके लिविस एसिड्स है और यहाँ पे कैटलिस्ट की तरह यूज किया जा सकता है, ठीक है। ये रिएक्शन कैसा था, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन था, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है। ये रिएक्शन ऑलरेडी हमने देख लिया है कहाँ पे, हाइड्रोकार्बन में डिटेल में, तो उसको आप वहां से देख सकते हो। हमने यहाँ पे हेलोजिनेशन किया है अभी। फिर हमने बात की थी कि जो पैरा और ऑर्थो आइसोमर्स यहाँ बन रहे हैं इनको हम लोग इजीली सेपरेट कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि इनकी मेल्टिंग पॉइंट में काफी अच्छा डिफरेंस है। अगर मेरे को आयोडीन के साथ रिएक्शन करवाना है तो उस केस में एच आई बनता है और एच आई वापस से रिवर्स हो जाता है, इसलिए हम लोग को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज करना पड़ता है एच एन ओ थ्री या फिर H I O four. Fluorine compounds क्यों नहीं बनाते हैं? क्योंकि फ्लोरीन काफी ज्यादा रिएक्टिविटी शो करती है। ये हो गया यहाँ पे, वो मैंने समझा दिया था, पैकिंग अच्छी होती है इसलिए उसका ज्यादा होता है पैरा आइसोमर। अब चलते हैं हम लोग अगले रिएक्शन। अगला रिएक्शन है आपका यहाँ पे, जिसमें आपको दिख रहा है एक, इस कंपाउंड का नाम क्या है सबको पता होना चाहिए, इस कंपाउंड का नाम है एनिलीन, ठीक है। अगर बेंजीन रिंग पे सी एच थ्री लगा है तो टॉलवीन है, अगर एन एच टू लगा है तो एनिलीन है। तो एनिलीन का रिएक्शन हो रहा है जिसमें रिएजेंट कुछ ऐसा दिख रहा है आपको N A N O two plus H X. ये रिएजेंट आपको एकदम ध्यान से याद होना चाहिए कि अगर N A N O two plus H X दिखे तो ये आपका बनाता है डायजोनियम सॉल्ट, खासकर इस टेम्परेचर पे। ये कैसा टेम्परेचर है, जीरो से फाइव डिग्री सेल्सियस है, है ना।
273 या फिर 278 लिखा हो या फिर 0 से 5 डिग्री लिखा हो, तो ये आपका क्या बनता है, डायजोनियम सॉल्ट बनता है। अगर यहाँ पे एनिलीन है, वेरी इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पे अगला जो बनाओगे वो डायजोनियम सॉल्ट बनाओगे, आपको याद होना चाहिए। अब उसका रिएक्शन हम लोग या तो के आई के साथ करवा सकते हैं या फिर उसका रिएक्शन हम लोग सी यू टू एक्स टू के साथ करवाएं, तो कुछ नहीं होगा, जो भी हेलोजन यहाँ पे होगा वो उसको रिप्लेस कर लेगा और आपको निकल जाएगा। इसको हम लोग ये बना के देखते हैं कि क्या प्रोडक्ट बनता है आपका। तो जैसे आपने रिएक्शन देखा फोर्टीन नंबर रिएक्शन, अगर आपको दिख रहा है एनिलीन है, साथ में उसका रिएक्शन हो रहा है सोडियम नाइट्राइट के साथ, इन द प्रेजेंस ऑफ कोई मिनरल एसिड है, एच सी एल हो सकता है, एच बी आर हो सकता है, उस केस में आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको बनाना है डायजोनियम सॉल्ट, ठीक है। डायजोनियम सॉल्ट कैसा दिखता है, तो आपको बनाना है बेंजीन रिंग, ये आपका बन गया बेंजीन रिंग, इसमें आपको लगा देना है एन टू एक्स नेगेटिव, ठीक है। तो ये एन टू प्लस है, एक्स नेगेटिव ऐसा हो गया, ठीक है। ये बन गया आपका क्या, डायजोनियम सॉल्ट, ये इंपॉर्टेंट है, डायजोनियम सॉल्ट आपको बनाना है। उसके बाद या तो हम लोग उसका रिएक्शन किया ही पोटेशियम आयोडाइड के साथ करा सकते हैं या फिर सी यू टू एक्स टू के साथ करा सकते हैं। तो अगर हम लोग सी यू टू एक्स के साथ करवाते हैं तो उस केस में कुछ नहीं होगा, ये पूरा का पूरा हट जाएगा और सीधे सीधे बेंजीन रिंग पे क्या लग जाएगा आपका, एक्स ग्रुप लग जाएगा जो भी यहाँ पे। तो मोस्टली क्या होता है आपका यहाँ पे C U two C L two होता है, तो आपका यहाँ पे सी लग जाता है। दूसरा क्या हो सकता है, अगर पोटेशियम आयोडाइड है उस केस में भी आपको कुछ नहीं करना है, पूरा जो N two C L negative वाला ग्रुप था या एन टू एक्स नेगेटिव वाला ग्रुप था उसको हटा के आपको आयोडीन लगा देना। NCERT क्या कहती है, अगर आप पोटेशियम आयोडाइड के साथ रिएक्शन करवा दे तो उस केस में आपको कपरस हैलाइड का कोई जरूरत नहीं पड़ता है, मतलब इसका कोई रिक्वायरमेंट नहीं होता है, तो आपको ध्यान रखना है क्योंकि इजिली हो जाता है वो शिफ्ट। अच्छा, दोनों ही केस में आपका जो साथ में बाय प्रोडक्ट बन रहा है वो नाइट्रोजन गैस निकल रहा है, यहाँ पे भी आपका एन टू निकल रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। एक और इंपॉर्टेंट चीज बताना मैं भूल गया कि इस रिएक्शन को बोलते क्या है, इसका जो नाम है वो है सैंडमेयर्स रिएक्शन, वेरी इंपॉर्टेंट। ये आप एमाइंस जब करोगे तो वहाँ पे आप मोस्टली इसको पढ़ोगे, तो सैंडमेयर्स रिएक्शन इसका नाम है। एनिलीन दिखे, सोडियम नाइट्राइट के प्रेजेंस में उसका रिएक्शन हो, आ, कोई भी मिनरल एसिड के प्रेजेंस में, और टेम्परेचर 273 से 278 हो, तो आपको क्या करना होगा, होगा पहले आपको डायजोनियम सॉल्ट बनाना होगा, उसके बाद उसका रिएक्शन अगर आप कपरस हैलाइड के साथ कराते हो तो कुछ नहीं करना है, एन टू सी एल नेगेटिव वाला ग्रुप पूरा हटाओ, एक्स लगाओ, सी you to C L two होगा तो सी एल लग जाएगा, C U two B R two होगा तो बी आर लग जाएगा। सेम अगर डायजोनियम सॉल्ट का रिएक्शन पोटेशियम आयोडाइड के साथ कराते हो उस केस में फिर से आपका क्या होगा, आयोडीन लग जाएगा आपका बेंजीन। ये सेम करना है, इसको बोलते हैं हम लोग, तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई थी, सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। अगर आप पोटेशियम आयोडाइड का रिएक्शन करवा रहे हो डायजोनियम सॉल्ट के साथ तो उस केस में आपका कपरस हैलाइड का कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं। चलते हैं अगले रिएक्शन पे। तो ये जो अगला रिएक्शन है ये कुछ नहीं है बल्कि इंटेक्स क्वेश्चन है, तो इसको हम लोग इंटेक्स में ही देख लेते हैं तो ज़्यादा आपको अच्छे समझ में आएगा। यहाँ पे देखो एक क्वेश्चन दिया हुआ है जहाँ पे आ, ऐसा कुछ है, तो आप कंफ्यूज हो कि क्या दिया है, बेंजीन रिंग है, यहाँ पे डबल बॉन्ड भी दिख रहा है हमें, मतलब एल, एल्कीन भी दिख रहा है और एच बी आर के साथ रिएक्शन। तो मैंने बताया था आपको सीधे इसलिए याद रखना है, अगर आपको एल्कीन दिख जाए, एच बी आर दिख जाए तो दिमाग में स्ट्राइक करना चाहिए मार्कोनिकोव, जो कि लगाते नहीं थे, याद बस आना चाहिए कि मार्कोनिकोव बनाना क्या है, कार्बोकेटाइन, फिर हम लोग को बी आर उसमें लगाना है, यहाँ पे प्लस है वहाँ बी आर लगाएंगे, जहाँ माइनस उस पर एच लगाएंगे। तो कुछ नहीं करना है, कार्बोकेटाइन बनाओ, स्टेबल कार्बोकेटाइन बनाओ। तो अगर मैं इसमें तोड़ के देखूँ, कार्बोकेटाइन बनाता हूँ सबसे पहले, तो अगर मैं इधर बनाऊंगा तो इधर प्लस आएगा, तो ये कैसा डिग्री है इसका देख लो, कोई इसको ये मत बोलना कि ये थ्री डिग्री है, ये दोनों हाइड्रोजन है कार्बन नहीं है, तो इसमें आपका वन डिग्री, ठीक है। अगर मैं इधर बनाता हूँ प्लस, तो ये भी आपका इस केस में आपका ये टू डिग्री, क्योंकि एक यहाँ कार्बन एक यहाँ कार्बन, तो ये टू डिग्री कार्बन, तो आपको दिख रहा है कि यहाँ टू डिग्री कार्बोकेटाइन मिले तो ज़्यादा स्टेबल है। ऑल्सो यहाँ अगर बनाओगे तो ये आपका रेजोनेंस स्टेबलाइज होगा, तो ये और स्टेबल है, इसलिए आपका प्लस साइन इधर ही आएगा और वहीं पे आप फिर बी आर लगाओगे तो आपका मतलब इस कार्बन पे आपका बी आर लगने वाला है, ठीक। तो इसका आंसर देख लेते हैं हम लोग, इसी कार्बन पे आपका बी आर लगा, ठीक है, समझ में आ गया। अच्छा, अगले रिएक्शन पे आते हैं। ये रिएक्शन आपको दिख रहा है, फिर से आपको एल्कीन दिखा, एच सी एल के साथ रिएक्शन है, कोई भी पेरोक्साइड आपको दिख तो रहा नहीं कि आपको एंटी मार्कोनिकोव लगाना होगा, तो आपको सीधे से मार्कोनिकोव सोचना है, लगाना कार्बोकेटाइन के थ्रू है, तो फिर से तोड़ोगे, फिर प्लस लगाओगे और सी एल को यहाँ पे जोड़ दोगे। क्यों? क्योंकि अगर इधर बनाते तो ये वन डिग्री होता है, यहाँ पे टू डिग्री कार्बोकेटाइन मिल रहा है, ज़्यादा स्टेबल। देख लो आंसर, सी एल को यहाँ पे लगाए। अब आपको दिख रहा है थर्ड रिएक्शन, जहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि एच बी आर है पेरोक्साइड के प्रेजेंस में। मैंने क्या बोला कि अगर पेरोक्साइड दिख जाता तो आपको एंटी मार्कोनिकोव लगाना होता है, अगर एच बी आर है, यहाँ पे सेम रिएक्शन होता, पेरोक्साइड होता, लेकिन एच सी एल होता तो उस केस में आप फिर से कार्बोकेटाइन ही बनाते। ये मैंने ऑलरेडी मार्क हाइड्रोकार्बन में डिस्कस किया तो वहाँ देख लेना। तो आपको करना क्या है, परऑक्साइड है एच बी है तो एंटी मार्कोनिकोव लगाओगे। तो एंटी मार्कोनिकोव कहता है जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा वहीं पे आप नेगेटिव पार्ट को जोड़ दो। तो यहाँ पे डबल बॉन्ड का दो कार्बन है, एक ही एक ही इस पर एक ही हाइड्रोजन है, इस पर आपका दो हाइड्रोजन, तो इस पर आप बी आर जोड़ दो, ठीक है। तो आपका इस केस में प्रोडक्ट आगे समझ में। इस तरीके से आपको करना था। इंटेक्स्ट क्वेश्चन हमने कर लिया सॉल्व, मतलब एग्जाम्पल हमने सॉल्व कर लिया। अब आते हैं हम लोग इंटेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करने। पहला क्वेश्चन जो कि मैंने बताया था आपको कि हमने देखा था जब अल्कोहल का रिएक्शन करवा देते के आई के साथ, उस केस में हम लोग ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड यूज कर रहे थे। तो क्वेश्चन पूछा है कि सल्फ्यूरिक एसिड क्यों यूज नहीं करते, तो मैंने बताया कि अगर, अगर सल्फ्यूरिक एसिड हम लोग यूज करेंगे तो वो के आई को एच आई में चेंज कर देगा और एच आई ऑक्साइड हो जाता है आयोडीन में, तो ये रिएक्शन हो ही नहीं पाएगा। ये आपको ध्यान रखना है, ये आपका इजिली ए आर बना के दे देंगे। उसके बाद ये बोल रहे हैं कि write structures of different halogen derivatives of propane. तो प्रोपेन का कितने डाई हेलोजन, अब इंपॉर्टेंट, हमने अभी तक जो किया था मोनोक्लोरिनेशन किया था। अगर मैं डाई क्लोरिनेशन करने बोलता हूँ तो उस केस में क्या क्या बन सकता है वो यहाँ पे पूछ रहे हैं। तो इसको कैसे करेंगे, इसमें डाई हेलोजन मतलब कि डाई क्लोरिनेशन करवाना है आपको। हेलोजन मैं चलो सी एल लेता हूँ यहाँ पे, तो डाई क्लोरिनेशन अगर करवाना तो अलग अलग टाइप के आपको स्ट्रक्चर बनाने होते थे मेनली। तो इसमें कैसे बनाओगे, तो पहले तो प्रोपेन बना लो। तो यहाँ पे मान लो मैं सिंपल बनाता हूँ सी सी सी, ठीक है, तीन कार्बन होगा। तो आप दो सी लगाना है एक बार के अंदर, तो एक तो आप कर सकते हो कि इसी कार्बन पे दो बार सी लगा दो, एक तो इस टाइप का बन सकता है आपका प्रोडक्ट। दूसरा क्या कर सकते हो, सी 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 है, एक बार आपने यहाँ लगाया, एक बार बगल वाले कार्बन पे लगा दिया, दूसरा आपका ये प्रोडक्ट बन सकता है। एक बार क्या कर सकते हो, तीन है, एक बार यहाँ लगाया, एक बार दूर वाले पे लगा दिया, ठीक है, ये तो आपके हो गए तीन। एक और बना सकते हैं इसमें क्या कि सी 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 है, दोनों आपने बीच में लगा दिए। इसके अलावा मेरे को नहीं लगता कोई भी प्रोडक्ट बन सकता, ठीक है। तो ये चार टाइप के आपके प्रोडक्ट्स बनेंगे, ये आपको देखना है। तो इस तरीके से आपको करना होता है, जितने अलग अलग टाइप के प्रोडक्ट्स बन सकते हैं वो आपको बनाना होता है। तो इसमें मेनली आपको आंसर देना होगा, चार आपके प्रोडक्ट्स बन रहे हैं। अब 6.4 देखो, तो 6.4 में क्या बोला है, जैसा मैंने बताया था कि आपको फॉर्मुला दे देंगे, पूछेंगे अगर ये एक ही मोनोक्लोराइड दे रहा है तो उसका स्ट्रक्चर क्या होगा, अगर तीन दे रहा है तो क्या होगा, चार दे रहा है तो क्या होगा, ठीक है। तो उसमें आपको बनाना होगा। अगर एक दे रहा है तो मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया था, तीन का देख लेते हैं। तो अगर मैं सी फाइव बनाऊँगा तो ऐसा बन सकता है पाँचों सीधे में। इसमें अगर मैं बनाता हूँ इसका स्ट्रक्चर तो इसमें आ, कितने आइसोमेरिक क्लोराइड्स लगा सकता हूँ मैं, मतलब कितने कितने बार मैं मोनोक्लोरिनेशन करवा सकता हूँ। तो एक बार मैं सी एल यहाँ लगा सकता हूँ, अगले केस में मैं यहाँ लगा सकता हूँ और एक केस में मैं यहाँ लगा सकता हूँ, ठीक है। तो तीन आपका यहाँ बन जाएगा। तो आपका मतलब वो एन पेंटेन का बात करें। अगर मैं फोर आइसोमेरिक मोनोक्लोराइड्स की बात करूँ तो मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया था, उस केस में आपका एक कार्बन ऐसा हटा के ये बनाना पड़ता है। इसमें आपका चार बनेगा क्योंकि एक तो ये बन जाएगा, दूसरा ये बन जाएगा, तीसरा ये, चौथा, ठीक है। तो ऐसे आपको स्ट्रक्चर पता करना पड़ता है डिपेंडिंग ऑन कि कितने मोनोक्लोरिनेशन करवाना है। आ गया। तो ऐसे क्वेश्चन ये पूछते हैं आपको। अब आते हैं हम लोग कुछ रिएक्शंस देखते हैं, ठीक है। तो पहला रिएक्शन आपको देखने को मिलता है ये, और अभी हम लोग ने जो पढ़ा उसको हम लोग अप्लाई करेंगे, देखते हैं कैसे अप्लाई करते हैं। अच्छा, पहला रिएक्शन आपको दिख रहा है जहाँ पे एक आपको अल्कोहल दिख रहा है, कोई इसको फिनॉल नहीं बोलेगा, बेंजीन रिंग नहीं है, ठीक है। एक आपको अल्कोहल दिख रहा है जहाँ जिसका रिएक्शन SOCl2 के साथ होता है। अभी जैसे आपने SOCl2 देखा, दिमाग में आना चाहिए कि ये डार्जन प्रोसेस है, जो कि बेस्ट तरीका होता है अगर हम लोग को अल्कोहल से अल्काइल हैलाइड बनाना है। क्यों? क्योंकि प्योरेस्ट फॉर्म मिलता है अल्काइल हैलाइड का, क्योंकि बाकी SO2 और HCl gas है वो उड़ जाता है। ये तो आगे दिमाग में। करना क्या होता है इसमें, क्या कार्बोकैटायन बनाते थे, मैंने बोलता नहीं, सिर्फ हेलोजन एसिड के केस में बनाते थे। इसमें सीधे सीधे OH हटाओ Cl लगाओ, OH हटाओ Cl लगाओ, तो आपका प्रोडक्ट क्या बनेगा, सीधे सीधे यहाँ से OH हट जाएगा, ये हो गया, OH हट जाएगा और Cl लग जाएगा। आगे समझ, ये हो गया पहला रिएक्शन। दूसरा रिएक्शन जैसे आपने देखा, चलो आपको समझ नहीं आ रहा क्या करना है इसमें, आपको दिख रहा है Br2 और यूवी लाइट। जैसे आपने देखा यूवी लाइट है, बी आर टू है, आपके दिमाग में स्ट्राइक करना चाहिए फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, एक एच हटाते हैं और हेलोजन को जोड़ते हैं। अभी देखा था हमने, मैंने डिस्कस किया था कि डार्क लिखा था तभी नहीं कर रहे हैं, लेकिन लाइट अगर आ गया तो आपको आ, क्या करना पड़ता है, हेलोजन को रेडिकल बना के जोड़ना पड़ता है। तो यहाँ पे आप रेडिकल बनाओगे, दो ऑप्शन है, या तो आप यहाँ पे बनाओ या तो यहाँ पे बनाओ, कौन सा ज़्यादा स्टेबल है, तो दोनों बना सकते हो। जैसे अगर मैं बोलूँ कि आप इसमें बताओ कितने टाइप के मोनोक्लोरिनेटेड प्रोडक्ट्स बनेंगे, तो आप बोलोगे दो। अगर मैं आपको बोलता हूँ मेजर बनाओ, तो मेजर आपको दिख रहा है कि ये टू डिग्री रेडिकल बन रहा है, है ना, ये एक बार यहाँ कार्बन जोड़ा एक बार यहाँ से, तो आप इसको बनाओगे और यहीं पे आप अपना बी आर को जोड़ो, ठीक है। ये आपको इंपॉर्टेंट चीज, किसी को अगर लग रहा है कि भैया यहाँ पे क्यों जोड़े, तो आपको ध्यान ये रखना है, इतना याद रखो कि अगर यूवी लाइट के साथ रिएक्शन है तो उस केस में आप डबल बॉन्ड को नहीं तोड़, क्योंकि उस पर जो फिर रेडिकल बनता है अनस्टेबल होता है काफी। वैसे भी बेंजीन रिंग है, इसको क्यों नहीं इसका पाई बॉन्ड तो, क्योंकि पाई बॉन्ड तोड़ोगे तो फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन दिखाना होगा और बेंजीन रिंग एडिशन रिएक्शन बहुत मुश्किल से दिखाते हैं। हमने डिस्कस किया था अपने हाइड्रोकार्बन चैप्टर। ये हो गया सेकंड रिएक्शन। तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि यूवी लाइट के प्रेजेंस में पाई बॉन्ड को नहीं तोड़ते हैं, ठीक है। आपको एल्केन देखना है, जहाँ पे एल्केन वाला हाइड्रोजन है वहाँ से आपको मोस्ट स्टेबल प्रोडक्ट देना है। तो ये हो गया आपका सेकंड नंबर। अब आते हैं हम लोग थर्ड नंबर रिएक्शन पे। तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि अल्कोहल है जिसका रिएक्शन एच सी एल के साथ हो रहा है, ठीक है, और हीट किया हुआ है। तो आपको बेसिकली दिख रहा है कि एच सी एल के साथ रिएक्शन मतलब हेलोजन एसिड के साथ अल्कोहल का रिएक्शन होता है। आपको दिख रहा है कि यहाँ पे या तो मैं इस OH को हटाऊँ या तो इस OH को हटाऊँ। आपको ध्यान देना है कि अगर मैं इसको हटा के देखता हूँ, अगर मैं इसको छुपा दूँ, को छुपा दूँ, अगर मैं इसको पूरे को छुपा दूँ यहाँ पे, तो आपको क्या दिख रहा है, एक फिनॉल दिख रहा है। और अभी हमने डिस्कस किया था कि फिनॉल ये रिएक्शन नहीं दिखाता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाता है, तो इसको तोड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा। आप किसको करोगे, आप करोगे अपने इस वाले OH को रिप्लेस। तो आप यहाँ से OH हटाओगे और Cl आप यहाँ, यहाँ पे लगा दो। क्यों? क्योंकि मैंने अभी देखा यहाँ पे कोई रीअरेंजमेंट क्यों नहीं करा रहे, क्योंकि देखो ये जो OH लगा है वो वन डिग्री कार्बन से लगा है और वन डिग्री मतलब अल्कोहल है, और वन डिग्री अल्कोहल मैंने बताया कि एस एन टू थ्रू जाता है और यहाँ पे कोई भी रीअरेंजमेंट नहीं करवाना होता है। आप OH हटाओ Cl लगाओ, ठीक है, तो आपका प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, यहाँ से OH हटा के Cl लगा दोगे वही आपका प्रोडक्ट बन जाएगा, ठीक है। आते हैं हम लोग फोर नंबर रिएक्शन पे। फिर आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे सी एच थ्री है, एक पाई बॉन्ड दिख रहा है, एच आई के साथ रिएक्शन है, मतलब कि पाई बॉन्ड एल्कीन है और एच आई के साथ रिएक्शन, मतलब आपके दिमाग में स्ट्राइक करना चाहिए मार्कोनिकोव कार्बोकेटाइन बनाएंगे और जो स्टेबल कार्बोकेटाइन होगा वहाँ पे प्लस साइन के साथ हम लोग हेलोजन को जोड़ देंगे। तो क्या करोगे यहाँ पे पाई बॉन्ड को तोड़ोगे, या तो आप यहाँ पे प्लस दे सकते हो या फिर यहाँ पे प्लस दे सकते हो। अगर यहाँ पे प्लस देते हो इस केस में तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये एक दो तीन थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन बन रहा है और यहाँ पे देख रहे हो तो टू डिग्री बन रहा है, तो आप इसको प्रेफर करोगे और यहीं पे आई को जोड़ दोगे तो आपका बन जाएगा प्रोडक्ट कुछ ऐसा एच थ्री आई। आगे समझे पाई बॉन्ड टू, ये हो गया चार रिएक्शन। अब आते हैं हम लोग पांचवें नंबर पे। यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, एक एल्काइल ब्रोमाइड दिख रहा है सोडियम आयोडाइड के प्रेजेंस में। फिर दिमाग में आना चाहिए कि अगर एल्काइल क्लोराइड हो या फिर एल्काइल ब्रोमाइड हो और उसका रिएक्शन एन के साथ, एन का मैंने याद करवाया था कि स्वार्ट्ज रिएक्शन होता है स्वाइन फ्लू, अगर वहाँ पे होता है ए जी एफ तो उसका रिएक्शन हम लोग करवाते हैं, उसको स्वार्ट्ज रिएक्शन बोलते हैं, उसमें हम लोग बी आर हटा के एफ लगाते हैं। लेकिन यहाँ पे एन आई है तो ये हेलोजन एक्सचेंज रिएक्शन है, जहाँ पे बी आर हटेगा आई लगेगा और ये रिएक्शन इसका नाम क्या होता है, फिंकलस्टीन रिएक्शन। तो ये फिंकलस्टीन रिएक्शन है, तो बी आर हटाओगे आई लगा दोगे आपका ये बन जाएगा, ठीक है। साथ साथ इसके एन ए बी आर बनता है और इसी को हटाने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते थे, ड्राई एसीटोन यूज़ करते हैं। अब आते हैं हम लोग आखिरी रिएक्शन में। आपको पाई बॉन्ड दिख रहा है, बी आर टू दिख रहा है, हीट और यूवी लाइट दिख रहा है, आपके दिमाग में सबसे पहले आएगा कि चलो पाई बॉन्ड तोड़ते हैं, बी आर बी आर लगा देते हैं। लेकिन ध्यान दो, पहला तो ये चीज़ B R two C C L four के प्रेजेंस में नहीं है। अच्छा, दूसरा पाई बॉन्ड जो है आप यूवी लाइट के प्रेजेंस में नहीं तोड़ते हो, आप क्या करते हो, ट्राई करते हो, क्योंकि ये फ्री रेडिकल उससे जाता है तो फ्री रेडिकल मोस्ट स्टेबल फ्री रेडिकल बनाने की कोशिश करोगे। तो अगर आप पाई बॉन्ड के बगल में तोड़ते हो रेडिकल, तो यहाँ पे देखो रेडिकल रेजोनेंस में आ जाएगा। तो आप या तो यहाँ तोड़ दो या फिर यहाँ तोड़ दो और यहाँ पर रेडिकल बनाओ तो ये ज़्यादा स्टेबल बनेगा आपका, इंस्टेड क्या पाई बॉन्ड तोड़ने जाओ, ठीक है। तो आपको यहाँ रेडिकल बनाना है या फिर यहाँ पे बनाना है और फिर वहाँ पे बी आर जोड़ना है, तो आपको कुछ ऐसा बनेगा, ये बना आपका। अगर समझ में इस तरीके से आपको प्रोसीड करना है। मैंने सारे क्वेश्चन दिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे ये सारे, इजीली आपके उठ के आ जाएंगे एग्जाम में, तो इसलिए इन सारे को अच्छे से प्रैक्टिस कर लें। जो जो मैंने बोला उसको ध्यान रखना कि कैसे आपको डिसाइड करना है कि कौन सा ओ एच हटाना है, कब पाई बॉन्ड को तोड़ना है, कब पाई बॉन्ड को नहीं तोड़ना। तो अभी जो हम सारे रिएक्शन डिस्कस किए वो सारे यही रिएक्शन जो मैंने यहाँ ऑलरेडी लिखे हुए थे। तो ये, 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 ये सारे रिएक्शन हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है। कहाँ तक डिस्कस कर लिया हमने, यहाँ तक हमने डिस्कस कर लिया। अब चलते हैं वापस से अपने NCERT पे। अब आते हैं हम लोग NCERT थ्योरी पे और कुछ जो थ्योरी के पॉइंट्स हैं जहाँ से एसर्शन के क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे कि फिजिकल प्रॉपर्टीज वाला पॉइंट है, उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज में जैसे आओगे तो उसमें सबसे पहले आपको दिखता है एक तो बॉइलिंग पॉइंट, एक मेल्टिंग पॉइंट। आपको याद सबसे पहले एक लाइन याद रखनी है कि जो एल्काइल हेलाइड्स होते हैं या फिर haloalkanes होते हैं, उनका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो हाइड्रोकार्बन से ज़्यादा होता है। क्यों? सिंपल क्वेश्चन आएगा, क्यों? क्योंकि मैंने बताया देखो बॉइलिंग पॉइंट है ना जो मोस्टली मास पे डिपेंड करता है, जितना ज़्यादा मास होगा उतना ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा। आपको सिंपल याद रखना है, बॉइलिंग पॉइंट आपके मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है और ब्रांचिंग के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। सिंपल, इतना तो मैंने हाइड्रोकार्बन में बताया था आपको। तो आपको देखना है, अभी मैंने बोला कि हाइड्रोकार्बन से ज़्यादा होता है haloalkane का मास। सिंपल कंपेयर करो, अगर मैं एक लिखता हूँ आपके सामने हाइड्रोकार्बन आर एच और इसको मैं कन्वर्ट कर देता हूँ haloalkane में, मतलब आर ऐसे कन्वर्ट करते हैं, एच हटा के एक्स लगाते हैं। तो इसमें अगर मैं कंपेयर करने जाऊँ मास, तो यहाँ आर तो सेम ही है दोनों में, क्या किसका फर्क है? तो हाइड्रोजन का फर्क है जो कि रिप्लेस हो गया है हेलोजन से। आपको पता है एक एच से तो ज़्यादा ही होता है हमेशा हेलोजन का मास, तो मतलब हमेशा haloalkane का मास जो है वो हाइड्रोकार्बन से ज़्यादा होगा अगर सेम एल्काइल ग्रुप वाला कंपेयर कर रहे हैं हम लोग। वही चीज़ NCERT समझाती है, क्योंकि अगर मास ज़्यादा होगा उस केस में जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होंगे, मतलब कि डायपोल डायपोल या फिर वैन डर वाल्स फोर्सेस होंगे, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे, क्योंकि मास ज़्यादा है तो अट्रैक्शन ज़्यादा है, डायपोल डायपोल फोर्स ज़्यादा है, वैन डर वाल्स फोर्स ज़्यादा है, इसलिए वो ज़्यादा अच्छे से उसको पकड़ रखेगी तो बॉइलिंग पॉइंट आपका ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो दो रीजन जैसे NCERT, ये तो हो गया हाई मॉलिक्यूलर मास जो कि सबको समझ आता है। NCERT ने एक और रीजन लिखा है कि क्योंकि जो पोलैरिटी है वो ज़्यादा होता है इस बॉन्ड का। अगर मैं आपको यहाँ पोलैरिटी देखने बोलूँ तो इस बॉन्ड का ज़्यादा है, जो हेलोजन है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, ज़्यादा अच्छे से इलेक्ट्रॉन को खींचेगी अपनी तरफ, तो ज़्यादा पोलर बॉन्ड बनेगा और पोलर ज़्यादा ज़्यादा बनता है। तो मैंने वहाँ पे आपको एक और चीज़ बताया था कि जो बॉइलिंग पॉइंट है वो दो चीज़ पे डिपेंड करता है, एक तो मास, एक डायपोल मोमेंट। अगर आपको ध्यान है हाइड्रोकार्बन वाला लेक्चर देख के आओ तो डायपोल मोमेंट भी बताया था, क्योंकि यहाँ पे डायपोल मोमेंट बढ़ रहा है जो मैंने सिस ट्रांस के केस में बताया था आपका, इसलिए सिस का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता था एज कंपेयर टू ट्रांस। तो क्योंकि यहाँ पे एक तो पोलैरिटी ज़्यादा है, एक मॉलिक्यूलर मास ज़्यादा है, इस ये दोनों रीजन मिलकर आपका क्या करती हैं, haloalkane का जो बॉइलिंग पॉइंट है उसको ज़्यादा कर देती है एज कंपेयर टू हाइड्रोकार्बन। ये तो हो गया पहला पॉइंट। तो वही सेम चीज़ यहाँ पे भी लिखी है, क्योंकि साइज बढ़ रहा है तो मास बढ़ रहा है हेलोजन एटम का, इसलिए जो वैन डर वाल्स फोर्सेस है वो इंक्रीज हो जाएगा, इसलिए बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा। तो वही ट्रेंड मैंने लिखा है कि अगर मैं अलग अलग हेलोजन एटम्स लगा दूँ एल्काइल ग्रुप पे तो बॉइलिंग पॉइंट का ट्रेंड ऐसा होगा। क्यों? क्योंकि मास बढ़ रहा है, इधर फ्लोरीन का कम होगा, क्लोरीन का उससे ज़्यादा होगा, इस तरीके से आपका मास इधर इंक्रीज कर, और इसीलिए अगर सेम एल्काइल ग्रुप दिया हुआ है तो बॉइलिंग पॉइंट का ट्रेंड कुछ ऐसा होता है। अच्छा, ये तो हो गया जब सेम एल्काइल ग्रुप। अगर मान लो हेलोजन सेम है और एल्काइल ग्रुप भी सेम है लेकिन ब्रांचिंग है, तो मैंने अभी बताया था ब्रांच जितना बढ़ेगा उतना बॉइलिंग पॉइंट कम होगा, तो वही आपको दिख रहा है यहाँ देखो एकदम सीधा है, यहाँ पे आपका ब्रांचिंग पे मतलब एक बी आर जो है ब्रांच भी लगा है और इस केस में और ब्रांचिंग बढ़ गई है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो ब्रांचिंग बढ़ने पे बॉइलिंग पॉइंट देख सकते हो कम हो रही है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि अगर अब ब्रांचिंग दिख जाए आपको, जितना ज़्यादा ब्रांचिंग होगा बॉइलिंग पॉइंट उतना कम हो जाएगा। तो भैया कॉम्प्लेक्स कर दिया आपने, सिंपल बताओ कैसे कंपेयर करना है। जब भी कंपेयर करने जाओगे सबसे पहले देखो मास, मास कैसे देखोगे, पहले तो देखोगे एल्काइल ग्रुप। अगर एल्काइल ग्रुप किसी में पेंटेन है किसी में ब्यूटेन है तो सबसे पहले डिफरेंस वही आ गया, कोई जो पेंटेन वाला होगा वो ज़्यादा भारी होगा। जब एल्काइल ग्रुप सेम हो जाए तो उसमें फिर देखो हेलोजन को, अगर हेलोजन अलग अलग है तो जो भारी हेलोजन होगा उसका मास ज़्यादा होगा, उसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। उसके बाद ये अगर हेलोजन भी सेम हो जाए, एल्काइल ग्रुप भी सेम हो जाए, तब देखो ब्रांचिंग, अगर ब्रांचिंग जिसकी फिर ज़्यादा होगी उसका बॉइलिंग पॉइंट, ऐसे कंपेयर करना है। तो पहले एल्काइल ग्रुप देखोगे, जो ज़्यादा बड़ा चेन होगा उसका मास ज़्यादा होगा, उसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। फिर देखोगे हेलोजन ग्रुप, जो ज़्यादा भारी हेलोजन होगा उसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। जब ये दोनों सेम हो जाए, एल्काइल ग्रुप भी सेम हेलोजन भी सेम, तो उस केस में आप ब्रांचिंग देखोगे, जितना ज़्यादा ब्रांचिंग उतना कम बॉइलिंग पॉइंट। उसके बाद ये तो कर लिया हमने बॉइलिंग पॉइंट की बात। अब देखते हैं हम लोग मेल्टिंग पॉइंट की बात। और ये जो हम देख रहे हैं वो बेसिकली हम लोग ऑर्थो पैरा और मेटा आइसोमर्स में देख रहे हैं, मतलब पैरा ऑर्थो मेटा और पैरा आइसोमर्स में मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट का क्या रिलेशन होता है वो हम लोग बेसिकली देख रहे हैं। तो इसमें आपको ध्यान ही रखना है कि NCERT सिर्फ मेल्टिंग पॉइंट के बारे में लिखती है कि जो पैरा आइसोमर्स होते हैं उनकी मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू ऑर्थो। क्यों? अभी मैंने बताया था सिमेट्रिक के कारण। अभी जो हमने देखा था एफ और डार्क कंडीशन केस में जो रिएक्शन होता था उसमें हमने देखा था कि पैरा आइसोमर जो है वो ज़्यादा अच्छा मेल्टिंग पॉइंट दिखाती है एज कंपेयर टू ऑर्थो। क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा सिमेट्रिकल होता है। ज़्यादा सिमेट्रिकल होता है तो अच्छे से पैक होगा, अच्छे से पैक होगा तो उसको मेल्ट करने में दिक्कत आएगी, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी है कि para isomers are high melting as compare to ortho and meta. क्यों? Because of high symmetry of para isomer. उसका अगर मैं ट्रेंड एक्चुअली लिख दूँ यहाँ पे कैसा, अगर मैं सारे तीनों को मिला के लिखूँ तो ये ट्रेंड बनता है, इसको आपको ध्यान रख लेना। मेल्टिंग पॉइंट के केस में तो पैरा सबसे ज़्यादा होगा, आपको याद रखेगा, फिर ऑर्थो फिर मेटा, ठीक है। और बॉइलिंग पॉइंट के केस में ऑर्थो सबसे ज़्यादा, फिर पैरा, फिर मेटा। तो अब आते हैं हम लोग नीचे, और नीचे हम लोग देखते हैं डेंसिटी। तो डेंसिटी को कैसे कंपेयर करते हैं। एक क्वेश्चन मेरे को मिला था जहाँ पे उन्होंने बोला था कि ये सारे आपके कंपाउंड्स हैं, इनको डेंसिटी के अकॉर्डिंग अरेंज करो। तो आपको सिंपल कुछ नहीं करना होता है, डेंसिटी आपको पता है मास बाय वॉल्यूम है, तो मतलब मास की डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो आपको सीधे सीधे मास देखना है। जितना भारी होगा एल्काइल ग्रुप और हेलोजन मिला के उतना ज़्यादा उसकी डेंसिटी होगी, ये आपको करना होता है, सिंपल, इतना याद रखो। अब आते हैं सॉल्युबिलिटी, जहाँ से अच्छा A/R क्वेश्चन आपका बन के आ सकता है। अब वो असर्शन क्या दे देंगे कि haloalkanes are very slightly soluble in water, ये तो असर्शन हो गया। इसका रीजन क्या होता है? इसका रीजन होता है कि अगर मैं वाटर को देखूं, जब वो पहले सिर्फ वाटर था, मतलब एच टू एच टू का बॉन्ड देखो तो उसके बीच में आपको हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिख रही है, मतलब कि अट्रैक्शन काफी स्ट्रॉन्ग है। अब जो haloalkane और वाटर के बीच बॉन्ड बनेगा, अब तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनेगा नहीं, तो मतलब अट्रैक्शन जो है वो कम हो जाता है। इसी चीज को NCERT क्या समझाती है कि जब नया बॉन्ड बनता है haloalkane और वाटर मॉलिक्यूल के बीच में, तो उस टाइम में एनर्जी काफी कम रिलीज होती है। क्यों? क्योंकि जो नया बॉन्ड बना है उस केस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो है नहीं, मतलब कि जो नया अट्रैक्शन है वो काफी कम है as compare to original attraction जो कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग के प्रेजेंस में था जब सिर्फ वाटर था, ठीक है। इसीलिए जो सॉल्युबिलिटी है haloalkane का वो वाटर में काफी कम होता है। तो ये अच्छा A/R क्वेश्चन यहाँ से बन के आ सकता है, जो काफी लोग कंफ्यूज कर जाएंगे कि कैसा रीजन दिया है, ठीक है। और इसी सेम रीजन के कारण जो haloalkane है वो Organic सॉल्वेंट में डिसॉल्व करते हैं। क्यों? क्योंकि जो पहले का स्ट्रेंथ था Organic सॉल्वेंट में वो सेम होता है एज जब हम लोग उसको कंपेयर करेंगे नए अट्रैक्शन के बीच जो कि haloalkane और नए Organic सॉल्वेंट के बीच बनेगा, तो वो सेम स्ट्रेंथ का होता है, ठीक है। वही चीज़ समझा दी NCERT, तो इसको देख लेना एक बार। उसके बाद यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट हम लोग कंपेयर करना है, तो अलग अलग यहाँ पे कंपाउंड दिए हुए हैं। तो एनटी क्या कर सकती है, आपको नॉर्मली तो आता है कंपेयर करना है बॉइलिंग पॉइंट, तो उसको आपका टाइम यूज करने के लिए वो आपको आईयूपीएसी नेम दे देगी, ठीक है। और फिर बोलेगी कि कंपेयर करो। उसके में आपको आना चाहिए कि उसका हम लोग कैसे फॉर्मूला लिखें। तो ब्रोमोमीथेन है तो सी एच थ्री बी आर हो गया, ब्रोमोफॉर्म हो गया तो सी एच बी आर थ्री हो गया, जैसे chloroform C H C L three होता है वैसे ही bromoform C H B R three होता है, chloromethane C H three C L हो गया, और डाइब्रोमोमीथेन जैसा कि नाम बोल रहा है C H two B R two हो गया। इसको अगर कंपेयर करने जाओगे तो सबसे पहले क्या बोला है मैंने, सबसे पहले देखो कि एल्काइल ग्रुप सेम है अलग है, तो इसमें दिख रहा है आपको सब में सी एच थ्री थ्री, मतलब कि एल्काइल ग्रुप ऑलमोस्ट सेम है, एक ही कार्बन वाला है। उसके बाद आप देखोगे कि हेलोजन में क्या फर्क है, तो आपको दिख रहा है कि यहाँ पे बी आर बी आर है, हेलोजन सेम है, यहाँ पे बी आर है, यहाँ पे सी एल। तो आपको देखना है पहले हेलोजन डिफरेंस आ गया, तो आपको देखना है कि बी आर ज़्यादा भारी होता है या सी एल। तो आपको पता है बी आर ज़्यादा भारी होगा, मतलब कि C H three C L का बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम होगा। अब ये तो आपने डिसाइड कर लिया कि ये तो सब पीछे जाने वाला है, तो आप ऑप्शन तो वैसे एलिमिनेट कर सकते हो इससे। उसके बाद फिर आप देखो कि B R B R B R, तो आपको दिख रहा है कि इसमें एक ही बी आर है तो ये सबसे हल्का होगा इन तीन के मुकाबले। फिर इसमें दो बी आर है तो ये उससे भारी होगा तो इसका बॉइलिंग पॉइंट उससे ज़्यादा होगा, और इसमें सबसे ज़्यादा बी आर है मतलब ये सबसे भारी होगा, इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा होगा। ऐसे आपको कंपेयर करना होता है। सिमिलरली इसमें अगर जब आप नाम लिखने जाओगे तो आपका ऐसा स्ट्रक्चर बनेगा कुछ। अब आप देखोगे इसमें पहले तो एल्काइल ग्रुप, तो एल्काइल ग्रुप में आपको दिख रहा है कि यहाँ पे तीन कार्बन है, यहाँ तीन कार्बन है, यहाँ पे चार कार्बन, तो यहाँ पे तीन तीन है, मतलब कि ये हल्का होगा, ठीक है, ये हल्का होगा तो मतलब सबसे भारी ये हो गया और इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा हो गया, तो ऑप्शन एलिमिनेट कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ दिख रहा है कि दोनों में एल्काइल ग्रुप तीन तीन चेन का ही है, तीन तीन कार्बन चेन का ही है, और यहाँ पे हेलोजन जो है वो दोनों में सेम है। तो मतलब इसमें आप क्या करोगे, आप ब्रांचिंग देखोगे तो आपको दिख रहा है यहाँ पे ब्रांचिंग, तो इसलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा, तो ये सबसे कम हो गया, ये सबसे ज़्यादा हो गया और ये बीच में हो आगे समझ, इस तरीके से आपको बॉइलिंग पॉइंट कंपेयर। तो यहाँ तक हमने खत्म कर लिया। अब NCERT की स्टार्टिंग में कुछ थियरीज है उसको हम लोग देख लेते हैं, फिर आज का वीडियो हम लोग खत्म करेंगे, ठीक है। आ जाओ आ जाओ। अब जैसे आप स्टार्ट करते हो तो इंट्रोडक्शन में आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलते हैं जिससे आपके मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन बन के आ सकते हैं। सबसे पहला चीज आपको दिख रहा है यहाँ पे कुछ ड्रग्स के नाम उन्होंने लिखे हैं। पहला दिख रहा है आपको क्लोराएम्फेनिकॉल, जिसको यूज करते हैं हम लोग टाइफॉइड फीवर को ट्रीट करने के लिए, ठीक है। इससे मैच द फॉलोइंग आपका इजिली बन के आ सकता है। तो आपको याद रखना है कि जो क्लोराएम्फेनिकॉल है वो टाइफॉइड फीवर में यूज होता है। दूसरा ड्रग आपको देखने को मिल सकता है क्लोरोक्वीन, जिसको मलेरिया के ट्रीटमेंट में यूज होता है। और इस ड्रग का नाम आपने शायद कोरोना के टाइम पर सुना होगा, जिसमें जिस समय हम लोग इसको काफी अच्छे अमाउंट में एक्सपोर्ट कर रहे थे बाहर, ठीक है। तो क्लोरोक्वीन हम लोग मलेरिया को ट्रीट करने के लिए यूज करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तीसरा पॉइंट कि एक ऐसा हार्मोन का नाम बताओ जिसमें आयोडीन होता है, तो आपको पता है बायोलॉजी में आपने पढ़ा है थायरॉक्सिन ऐसा हार्मोन है जिसमें आपका आयोडीन होता है, और इस हार्मोन का अगर डेफिशिएंसी हो जाए तो आपको पता है कि क्या होगा, गोइटर होगा, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है कि आयोडीन कंटेनिंग हार्मोन थायरॉक्सिन आपका बस मैच द फॉलोइंग आपका हो जाएगा। उसके बाद कुछ और पॉइंट्स यहाँ पे लिखे थे जिसको मैंने यहाँ पे टेबुलर फॉर्म में लिख दिया है, जिसमें से पहला पॉइंट आपको दिख रहा है कि जो haloalkane है उसको हम लोग आर एक्स इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं और हेलोएरीन को इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। haloalkane को और क्या बोलते हैं, तो एल्काइल हेलाइड बोलते हैं, और हेलोएरीन को हम लोग एराइल हेलाइड बोलते हैं। haloalkane को पहचानना कैसे है, अगर आपका जो हेलोजन है वो सीधे सीधे S P three hybridise carbon से जुड़ा है तो वो आपका मोस्टली haloalkane होता है। तो haloalkane में आपको ध्यान रखना है कि जो हेलोजन है वो S P three hybridise carbon से जुड़ा होता है। वहीं पे अगर हेलोएरीन है तो जो हेलोजन है वो S P two hybridise carbon से जुड़ा है। जैसे आपको दिख रहा है कि एक्स इस कार्बन से जुड़ा है और यहाँ पे एक पाई बॉन्ड होगा तो ये इसका हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू होगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, very important line, easily statement में आपको देख, देखने को मिल सकता है कि haloalkane में जो कार्बन होता है जिससे हेलोजन जुड़ा है वो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज होता है, सही बात है। haloalkane बनता कैसे है, तो एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन से एक एच को रिप्लेस करते हैं तो haloalkane बनता है। सिमिलरली एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन मतलब कि बेंजीन से अगर एक एच रिप्लेस करके मैं यहाँ पे एक्स लगा दूँ तो आपका क्या बन जाएगा, हेलोएरीन बन जाएगा। ये चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ था। आगे चलते हैं, क्लासिफिकेशन क्या हुआ है haloalkane और haloarenes का, तो एक क्लासिफिकेशन किया गया था नंबर ऑफ हेलोजन एटम्स के बेसिस पे। तो अगर ये तो सिंपल है, इससे क्वेश्चन नहीं पूछेंगे। अगर एक हेलोजन लगाए तो मोनो haloalkane है, दो लगाए तो डाई हेलो है, तीन लगाए तो ट्राई हेलो। सिमिलर सिमिलर तरीके से क्योंकि यहाँ पे स्ट्रेट चेन से सारे तो ये haloalkane है और यहाँ पे हेलोएरीन है, दो है तो डाई हेलो, तीन है तो ट्राई हेलो। आगे चलते हैं, इंपॉर्टेंट यहाँ से चीज़ स्टार्ट होती है। ये तो सबको पता है कि one degree two degree three degree कैसे पहचाना है, ऐसा क्वेश्चन आपका आ सकता है। अब जो मेन क्वेश्चन वो पूछते हैं ना वो इस पार्ट से पूछते हैं, जहाँ पे वो क्या करते हैं कि आपको इनमें से कोई भी एक स्ट्रक्चर दे देंगे और बोलेंगे कि ये जो हमने स्ट्रक्चर दिखाया है वो बताओ क्या है, वो एलाइलिक हेलाइड है, बेंजाइलिक हेलाइड है, विनाइलिक हैलाइड है या फिर एराइल हैलाइड है, ठीक है। अब कैसे पहचानना है वो हम लोग देखते हैं। अगर आपका एलाइलिक हैलाइड हुआ तो कैसे पहचानेंगे, आपको ध्यान देना है कि एलाइलिक हैलाइड में क्या होता है कि जो डबल बॉन्ड वाला कार्बन है उसके बगल वाले कार्बन से हेलोजन जुड़ा होता है। डबल बॉन्ड वाले कार्बन के बगल वाले कार्बन से हेलोजन जुड़ा होता है, ठीक है। ये आपको मैंने यहाँ पे लिख के बता दिया है कि डबल बॉन्ड के बगल वाले sp3 hybridise carbon से जो हेलोजन अगर जुड़ा होगा तो एलाइलिक आपका एलाइलिक हैलाइड होगा और उस कार्बन को एलाइलिक कार्बन बोलते हैं। मतलब डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन को एलाइलिक कार्बन बोलते हैं अगर वो sp3 hybridise है, और, और अगर उस कार्बन से हेलोजन जुड़ा हुआ है तो वो आपका एलाइलिक हैलाइड है, ठीक है। सिंपल सेम आपको यहाँ भी दिख रहा है कि डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन से हेलोजन आपका जुड़ा हुआ है। बेंजाइलिक कब बोलोगे, जब एरोमेटिक रिंग के बगल वाले sp3 hybridise carbon से हेलोजन जुड़ा हो, ठीक है। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे ये एरोमेटिक रिंग है, इसके बगल वाले कार्बन से हेलोजन जुड़ा हुआ है, ठीक है। सीधे सीधे बेंजीन रिंग पे नहीं लगाया है, अगर सीधे सीधे बेंजीन रिंग पे लगा देते हैं तो उस केस में वो एराइल हैलाइड हो जाता है। ऐसे आपको डिफरेंस करना है, अगर बेंजीन रिंग है उस पर डायरेक्ट लगा हुआ है तो आपका एराइल हैलाइड है, अगर बेंजीन रिंग है उसके बगल वाले कार्बन पे हेलोजन लगा है तो उसको आप लोग क्या बोलते हैं, बेंजाइलिक हैलाइड बोलते हैं। सिमिलरली अगर डबल बॉन्ड है उसके बगल वाले कार्बन पे हेलोजन जुड़ा है तो आपका एलिक हैलाइड है, और अगर डबल बॉन्ड है और उसी कार्बन पे, जैसे ये डबल बॉन्ड है और उसी कार्बन पे आपका हेलोजन जुड़ा है तो उस केस में आपको विनाइलिक हैलाइड उसको बोलना है। एक और चीज़ आपसे पूछ सकते हैं कि विनाइलिक हैलाइड हो या फिर एराइल हैलाइड हो, दोनों ही केस में जो हेलोजन जुड़ा होता है वो sp2 hybridise carbon से जुड़ा होता है, ठीक है। लेकिन जो आपका एलाइलिक हैलाइड होता है और बेंजाइलिक हैलाइड होता है, इन दोनों ही केस में जो हेलोजन जुड़ा होता है वो sp3 hybridise carbon से जुड़ा होता है, जो कि हम लोग यहाँ पे, ठीक है, ये चीज़ आपसे पूछ सकते हैं जो कि मैंने आपको समझा दिया। नोमेनक्लेचर में आप बेसिकली ये जो कॉमन नेम्स है इसको देख लेना, क्योंकि वो बार बार इसको यूज़ करते हैं तो आप कंफ्यूज हो जाते हो कभी कभी। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने पहले डिस्कस किया था कि जेमिनल डाइहलाइड क्या होता है, विसिनल डाइहलाइड क्या होता है, ये मैंने याद भी करवाया था। जेमिनल डाइहलाइड मैंने बोला था कि जेम में एम आ रहा है तो मोनो एक ही कार्बन पे आपके दोनों हेलोजन जुड़े होंगे। विसिनल डाइहलाइड विसिनिटी में मतलब अगल बगल वाले कार्बन पे हेलोजन आपके जुड़े होंगे, ठीक है। जिसमें मेन क्वेश्चन वो कैसे पूछ सकते हैं, ये तो ईजी है, सबको याद हो जाता है एंड में। वो आपको क्या करेंगे, ये नाम दे देंगे कॉमन नेम, आपको नाम दे देंगे इथाइलिडीन क्लोराइड है, बताओ ये जेमिनल डाइहलाइड है विसिनल डाइहलाइड है क्या है, ठीक है। अब बच्चों को कॉमन नेम याद रहता नहीं है तो आंसर नहीं दे पाएंगे। ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम्पल में, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये आ सकता है इसलिए। तो आपको याद रखना है कि इथाइलिडीन क्लोराइड जो है वो जेम, जेम डाइहलाइड है और इथाइलिन डाइक्लोराइड जो है वो विसिनल डाइहलाइड है। कैसे याद रखोगे, ऐसे याद रखो कि इथाइलिडीन में डी आता है, ठीक है, डबल डी से क्या होता है मोस्टली डीन से डबल आपका आता है, जैसे डाइईन डीन, तो डी से आपका डबल होता है, तो इथाइलिडीन जो है उसमें आपका एक ही कार्बन पे दोनों होगा, और इथाइलिन में डी नहीं आ रहा है तो इसमें आपका अगल बगल वाले कार्बन पे होगा। मैंने ऐसे याद किया, अगर आप और बेटर याद कर सकते हो तो याद कर लो, बाकी मैंने बता दिया। तो इथाइलिडीन में डी आ रहा है मतलब डबल एक ही कार्बन पे दोनों हेलोजन जुड़े होंगे, और इथाइलिन में कोई डी नहीं आ रहा है तो इसमें अगल बगल वाले कार्बन पे आपके हेलोजन जुड़े होंगे। सेम वैसे ये सारे कॉमन नेम्स देख लेना आप एक बार, ताकि आपको स्ट्रक्चर बनाने में आसानी हो। कभी अगर सीधे कॉमन नेम देते हैं तो आप कंफ्यूज नहीं हो जाए, ठीक है। उसके बाद एक ऐसा क्वेश्चन हमने हाइड्रोकार्बन में किया था जहाँ पे आइसोमर लिखने बोला था, बस फर्क था कि यहाँ पे बी आर की जगह ओ एच दिया हुआ था, उसमें भी आठ आइसोमर बनते थे, यहाँ पे भी आठ आइसोमर बनते। तो अगर कभी ऐसा पेंटाइल ब्रोमाइड आता है उसमें आइसोमर लिखने बोलते हैं तो आठ आइसोमर बनेगा, आपको ध्यान रखना। उसके बाद लास्ट ये पॉइंट बचा, इसको कवर कर लेते हैं, नेचर ऑफ सी एक्स बॉन्ड। सबसे पहले अभी हमने डिस्कस किया था जो सी एक्स बॉन्ड होता है उसमें एक्स जो है काफी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो वो इलेक्ट्रॉन को अपने पास खींचे, तो आप तो ये जो बॉन्ड होगा वो काफ़ी ज़्यादा पोलराइज हो जाएगा, ठीक है, मतलब इसमें डाइपोल मोमेंट क्रिएट हो जाएगा। वही लिखा है कि हेलोजन एटम्स काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसलिए इस बॉन्ड को पोलराइज हो जाता है। मतलब अगर कोई एसर्शन आता है कि C X bond is polar in nature और रीज़न होगा वहाँ पे लिखा, अगर मान लो लिखा हुआ रीज़न कि जो एक्स आइटम है वो काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो रीज़न सही एक्सप्लेनेशन है एसर्शन, ये समझ के इसको समझ लेना अच्छे से, ये यार क्वेश्चन यहाँ से बन के आ सकता है। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़, ये तो सबको पता है कि जो बॉन्ड एनर्जी है वो बॉन्ड लेंथ की इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। अब आपको पता है, अगर मैं आपको बॉन्ड लेंथ लिखने दूँ C F C C L C B R C I का, ठीक है, तो आपको पता है कि जैसे जैसे साइज बढ़ेगा हेलोजन का वैसे वैसे बॉन्ड लेंथ बढ़ता जाएगा, तो बॉन्ड लेंथ का ये ऑर्डर आता है और बॉन्ड एनर्जी का उसका उल्टा हो जाएगा क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, जिसका बॉन्ड लेंथ छोटा होगा उसको तोड़ने में और एनर्जी देनी होगी, इसलिए बॉन्ड एनर्जी उसका बढ़ जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपसे यहाँ से पूछेंगे वो डायपोल मोमेंट का पूछेंगे, क्योंकि यहाँ पे बच्चे गलत करते हैं, शायद एक क्वेश्चन आया भी हुआ है इसके ऊपर, ठीक है। आपको ध्यान देना है कि डायपोल मोमेंट का अगर रिलेशन में बोलूँ तो डायपोल मोमेंट दो चीज़, एक चार्ज, अगर मैं सीधे से चार्ज के बेसिस पर लिख दूँ तो आपका डायपोल मोमेंट आना चाहिए था सी एच थ्री एफ सबसे ज़्यादा होना चाहिए था, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, उसके बाद सी एच थ्री सी एल, फिर सी एच थ्री बी आर, फिर सी एच थ्री आई, ऐसा होना चाहिए था। लेकिन यहाँ पे एक्सेप्शन आता है कि सी एच थ्री एफ का जो है वो सी एच थ्री सी एल से कम होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि आपको पता है कि डायपोल मोमेंट जब कैलकुलेट करते हैं तो चार्ज इंटू डिस्टेंस करते हैं, तो वहाँ पे एक डिस्टेंस का ही फैक्टर है। तो आपको पता है कि जो सी एच थ्री सी एल है उसका डिस्टेंस सी एच थ्री एफ से ज़्यादा होता है, ठीक है, और वो काफ़ी ज़्यादा होता है, इतना ज़्यादा कि वो चार्ज वाले फैक्टर को कंपनसेट करके भी ज़्यादा हो जाता है, इसलिए सी एच थ्री सी एल का ज़्यादा होता है। बस इतना याद ध्यान, मतलब ये एक्सेप्शन है, इसको बार बार लिख के याद कर लो कि अगर डायपोल मोमेंट पूछ दे उस केस में सी एच थ्री सी एल का सी एच थ्री एफ से ज़्यादा होता है, बाकी नॉर्मल। आगे समझ में बस यहाँ पे आज का वीडियो खत्म होता है। ये मैंने सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी जहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, इसको रिवाइज करो बार बार, और फिर अगले वीडियो में हम लोग मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और पढ़ते रहो।